नमस्कार सभी को, मेरा नाम राजन बाबू है। UPSC EthiCS विषय पे हम चर्चा कर रहे हैं। टॉपिक नंबर एक, एथिक्स एंड ह्यूमन इंटरफेस, नैतिकता एवं मानवीय सहसंबंध लगभग हमारा समाप्त हो चुका है। इस टॉपिक से रिलेटेड गत वर्षों में जितने भी प्रश्न आए हैं, 2013 में जब से सिलेबस चेंज हुआ, एथिक्स विषय जुड़ा, तब से लेकर के और 2024 जो हाल ही में परीक्षा हुई है, इन सभी प्रश्नों पर हम चर्चा कर रहे हैं कि इनका आंसर किस प्रकार से लिखा जाना चाहिए, अच्छा उत्तर किस तरीके से हम लिख सकते हैं। तो 2000 पिछला जो वीडियो था हमारा, उसमें 2024 का जो पहला प्रश्न आया था, तो प्रश्नों की लिस्ट मेरे पास है, मैंने ये यूट्यूब पर पोस्ट की हुई है, आपने वहाँ से सारे प्रश्न लिख लिए होंगे। वैसे तो इंटरनेट पर उपलब्ध है, आप कहीं से भी लिख सकते हो, फिर भी मैंने एक जगह लिख पोस्ट कर दिए थे यूट्यूब पर, तो आप लिख सकते हो उनको। तो पहला जो प्रश्न था वो था कि आ, हाँ, डायमेंशंस ऑफ एथिक्स वाला क्वेश्चन था और प्रोफेशनल कॉन्टेक्स्ट में किस तरीके से डिसीजन मेकिंग में वो हेल्प करता है, उस पर हमने चर्चा की थी। दूसरा जो क्वेश्चन था वो जो रिलेटेड था किससे, मोरल इंट्यूशन और मोरल रीजनिंग से, उस पर हमने चर्चा कर ली थी। वो 2023 का प्रश्न था, मोरल इंट्यूशन और मोरल रीजनिंग। फिर 2022 का एक कथन आया था पॉटरर स्टीवार्ट का, जो कि अमेरिका के न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश रहे हुए हैं, कि वही what is right to do and what is right and what is right to do, कि क्या करना आपका अधिकार है और क्या करना उचित है, इसके अंतर पर एक क्वेश्चन आया था, तो उस पर हमने भी चर्चा कर ली थी। तीन प्रश्नों पर ही हम चर्चा कर पाए थे लास्ट वीडियो में। अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, वो भी 2022 का ही है, कथन ही है, दलाई लामा साहब का कथन है। वैसे तो अक्सर करके UPSC की आदत रही है कि जब भी वो कथन देती है तो विचारक का नाम नहीं देती, कई बार ऐसा होता है, पर यहाँ पे कथन दिया हुआ है और विचारक का नाम भी दिया हुआ है। तो हम प्रश्न देख लेते हैं और फिर हम इसका आंसर लिखने की कोशिश कर लेंगे कि आंसर में क्या-क्या जोड़ा जा सकता है। तो प्रश्न क्या है आपका, 2022 का प्रश्न है, दलाई लामा साहब का कथन है। किसका कथन है? दलाई लामा साहब का कथन है। क्या कथन है? जज your success by what you had to give up in order to get it. आपकी सफलता का आकलन इस बात से हो कि इसे पाने के लिए आपको क्या छोड़ना पड़ा। यानी कि जो मुख्य शब्द है उसमें ये क्या है? सफलता, सफलता। और जो दूसरा मुख्य शब्द है उसमें वो क्या है? संघर्ष या त्याग। क्या छोड़ना पड़ा? त्याग।
तो इस प्रश्न में दो ही मूल शब्द हैं, दलाई लामा मूल शब्द नहीं है इस प्रश्न में। इस प्रश्न में मूल शब्द है सफलता और संघर्ष या सफलता या त्याग, यही लिखने हैं। दलाई लामा साहब नहीं लिखने कुछ भी। हाँ, सामान्य ज्ञान के लिए आपको यदि दलाई लामा साहब के बारे में जानकारी चाहिए, आपको स्वयं के लिए जानकारी चाहिए, तो वो एक दूसरी बात होती है। वैसे दलाई लामा साहब पे पीटी में प्रश्न आ भी जाए तो कोई बड़ी बात है नहीं, क्योंकि ये बौद्ध धर्म की, बौद्ध धर्म से जुड़े हुए रहे हैं। बौद्ध धर्म की एक परंपरा होती है, गेलुक परंपरा, उससे जुड़े हुए हैं। और इनको जो है वो अवतार माना जाता है अवलोकितेश्वर का, बोधिसत्व का। तो इस वजह से जुड़ते हैं आर्ट एंड कल्चर से, तो हो सकता है वहां पर क्वेश्चन पूछ लिया जाए, पीटी में पूछ लिया जाए, पर इस प्रश्न के आंसर में नहीं लिखना इसका दलाई लामा साहब के बारे में कुछ भी। तो उम्मीद है दलाई लामा साहब के बारे में तो आपको जानकारी होगी ही, पढ़ा ही होगा आपने, नहीं भी पढ़ा होगा तो मैं बता देता हूँ। चलो ये प्रश्न कर लेते हैं ना, ये तो हम बाद में देख लेंगे दलाई लामा साहब। वैसे देखो आपको जानना ही है तो लामा शब्द का मतलब क्या होता है? गुरु। चलो बता देता हूँ ना, दो मिनट का समय लेकर के, दो मिनट लगेंगी। लामा शब्द का मतलब क्या होता है? गुरु होता है। और दलाई शब्द का मतलब क्या होता है? समुद्र या महासागर। समुद्र या महासागर। देखिए है क्या, जो तिब्बत है हमारा, तिब्बत जो देश है, अब तो खैर उस देश की स्वतंत्रता ही छीनी जा चुकी है। जो तिब्बत जो हमारा देश है, उसमें चार बहुत पुराने बौद्ध धर्म से जुड़े हुए आप कह सकते हो कि विचार चलते हैं, शाखाएं चलती हैं या थॉट स्कूल चलते हैं। चार स्कूल हैं, उन स्कूलों में से ही एक स्कूल का नाम है गेलुग ट्रेडिशन, गेलुग परंपरा। गेलुग परंपरा। ये जो परंपरा बनी थी ना, ये बनी थी आपकी चौदहवीं या पंद्रहवीं सदी में बनी, फोर्टीन्थ या फिफ्टींथ सेंचुरी में। एक व्यक्ति हुए जिनका नाम था तोंगशोंग लामा, लामा तोंगशोंग ऐसे करके ही कुछ नाम था, थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है क्योंकि थोड़ा सा ये तिब्बत परंपरा का नाम है ना, तो एग्जैक्ट याद नहीं रह सकता है, पर हाँ लगभग इसी प्रकार का इन्होंने नाम था। तो ये है, <clears throat> ये जो गेलुग परंपरा होती है, इसी को ही पीली टोपी परंपरा भी कहते हैं, पीली टोपी संप्रदाय भी कहते हैं इनको।
स्थापना की और इसमें जो प्रमुख होता है इस परंपरा का, उसको हम क्या कहते हैं? दलाई लामा कहते हैं। दलाई लामा एक व्यक्ति का नाम नहीं है, एक पदवी का नाम है। और ये मानते हैं कि जो दलाई लामा साहब हैं उनकी मृत्यु नहीं होती, बल्कि क्या होता है, उनका पुनर्जन्म होता है। क्या होता है, उनका पुनर्जन्म होता है। इनको जो है ना, क्या माना जाता है? बोधिसत्व। मैंने पहले ही बताया था, बोधिसत्व या अवलोकितेश्वर। ये बुद्ध जो है, भगवान गौतम बुद्ध, उनके कई रूप माने जाते हैं। जैसे भगवान विष्णु है, उनके अवतार माने जाते हैं कई प्रकार के, कई रूप माने जाते हैं। वैसे ही इस पे कभी जैन और बौद्ध धर्म हम पढ़ेंगे तो इस पे विस्तार से चर्चा करेंगे। धर्मों पर चर्चा करने की मेरी बहुत विशेष रुचि है। तो बोधिसत्व इनका एक रूप है अवलोकितेश्वर। इनको इसका क्या माना जाता है? अवतार माना जाता है। और चूंकि इनका जो माफी सॉरी अवलोकितेश्वर का जो प्रमुख जो गुण माना जाता है ना, वो क्या माना जाता है? करुणा, कंपैशन। करुणा के अवतार कहते हैं, करुणा के प्रतीक माने जाते हैं। इसलिए दलाई लामा को भी करुणा का प्रतीक कहते हैं, करुणामयी कहते हैं। जो वर्तमान में जो दलाई लामा है वो चौदहवें नंबर के हैं, फोर्टीन। इनका मूल नाम तो कुछ और है, तेन सिंह या तेनजंग ऐसा कुछ नाम है, बट इनको कहते हैं दलाई लामा है, फोर्टीन जो दलाई लामा है फिलहाल। और ये बने थे 1940 में, क्योंकि इनका जन्म हो गया था 1935 में, तो पाँच साल की उम्र में ही बन गए थे ये, क्योंकि पुनर्जन्म होता है ना, उन्होंने मान लिया इनका पुनर्जन्म हुआ तो उसी समय उनको दलाई लामा बना दिया। ये सामान्य सी जानकारी है, इसको आंसर में नहीं लिखना है, ठीक है। ये तो मैंने अपना ज्ञान प्रदर्शित करने के लिए बता दिया आपको, जबरदस्ती बतानी नहीं चाहिए थी। तो ये सब है दलाई लामा साहब के बारे में। एक्चुअली क्या है कि जो कंपैशन है ना, करुणा, अभी हम टॉपिक नंबर तीन पढ़ेंगे। टॉपिक नंबर तीन हमारा किससे रिलेटेड है? इमोशनल इंटेलिजेंस से, यानी कि भावनात्मक बुद्धिमत्ता से। जब हम भावनात्मक बुद्धिमत्ता को पढ़ेंगे तो हम उसमें पाएंगे, उस भावनात्मक बुद्धिमत्ता से जुड़े हुए व्यक्ति हैं जिनका नाम है डेनियल गोलमैन। जिनका क्या नाम है? Daniel Goleman.
इन्होंने एक पुस्तक लिखी 1990 में, उस पुस्तक का नाम है emotional intelligence why it is more important than IQ. 1990 के दशक में या उन्नीस सौ पचानवे या 90 में लिखी है ना। तो उन्होंने भावनात्मक इंटेलिजेंस, भावनात्मक बुद्धिमत्ता का परिचय दिया, उसकी इंपॉर्टेंस बताई। उसी क्रम में या उसी सीरीज में क्या हुआ ना, सॉरी, आगे क्या हुआ, इन्होंने एक एजुकेशन की प्रणाली एक शुरू की जिसको नाम दिया गया C A S E L, एक संस्था थी उसके साथ मिलकर के उसको नाम दिया S E L, social emotional learning, सामाजिक भावनात्मक शिक्षा। फिर इसमें दलाई लामा साहब जुड़ गए, और जब दलाई लामा साहब उसमें जुड़े तो उन्होंने इसमें एथिकल शब्द और जोड़ दिया। इमोशनल के साथ क्या जोड़ दिया, एथिकल शब्द भी जोड़ दिया, और इसका नाम हो गया फिर S double E L, social emotional ethical learning. और इसमें इन्होंने प्रमुख स्थान जो दिया वो किसको दिया, कंपैशन को दिया, करुणा को दिया। टॉपिक नंबर तीन में हल्का सा हम इसको पढ़ेंगे, हल्का सा क्या, थोड़ा इससे बहुत ज्यादा पढ़ेंगे, पूरा ही पढ़ेंगे इमोशनल इंटेलिजेंस को। तो, तो ये दलाई लामा साहब के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी है सामान्य ज्ञान के लिए, क्या पता पीटी में प्रश्न पूछ ही ले तो आपके पास आंसर होगा देने के लिए। वैसे यहाँ पे बताना आवश्यक नहीं था इस बात के लिए, रियली वेरी सॉरी। चलिए आगे देखते हैं। अब हम देख लेते हैं सफलता क्या है। अब जब हम इसका आंसर राइटिंग करेंगे तो क्या-क्या हम लिखेंगे, तो सबसे पहले हमारा कर्तव्य है हम क्या लिखें, सबसे पहले सफलता लिख, सबसे पहले तो भूमिका लिख दें, थोड़ी सी दो पंक्तियों की भूमिका बना देते हैं। भूमिका के बाद में सफलता क्या है ये लिख देते हैं, या तो हम अपना कथन अपने हिसाब से लिख दें सफलता क्या है, और फिर बड़े व्यक्तियों का नाम जोड़ करके विचारकों के नामों से, विचारकों के तर्कों से, विचारकों के कथनों से उसकी पुष्टि कर दें, और फिर ये बता दें कि कैसे संघर्ष की वजह से सफलता बड़ी होती है। तो इसके लाइव एग्जाम्पल हम लिख दें, जैसे किसका लिख दें, अभी हम जो बात कर रहे थे तो गौतम बुद्ध का उदाहरण हम लिख सकते हैं, महावीर स्वामी का लिख सकते हैं। वही सुमन सुरभित हो खिलते जो कांटों के बीच पले। एक पंक्ति याद आ गई मेरे को कि वही सुमन सुरभित हो खिलते जो कांटों के बीच पले, यानी कि आपका संघर्ष कितना बड़ा है, यही आपकी सफलता को क्या बना कर देगा, बड़ा बना देगा। महात्मा गांधी का उदाहरण लिखो। जितने भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी हैं उनमें से किसी का भी एग्जाम्पल लिख लो।
लास्ट में निष्कर्ष निकाल दो, आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। चलिए शुरू से इसको शुरू करते हैं। कुछ लोग, जैसे स्टीव जॉब्स का एक उदाहरण और मैं आपको देता हूं। स्टीव जॉब्स ने अपने एक इंटरव्यू में कहा कि मुझे सफलता मिली, बहुत अच्छी बात है, लेकिन इस सफलता को प्राप्त करने की चाह में मैं अपने परिवार को बिल्कुल समय नहीं दे पाया। तो लाइव एग्जाम्पल हमारे पास खूब सारे हैं। पहले हम सफलता की अवधारणा को समझ लेते हैं, क्या है सफलता की अवधारणा। तो कुछ बड़े लोगों के अनुसार देख लेते हैं हम, है ना। सबसे पहले देखते हैं अरस्तु के हिसाब से। प्राचीन या पश्चिम में या प्राचीन दर्शन में या हमारे पूरे दर्शन में जो सबसे प्राचीन जो पुस्तक मानी जाती है, जो एथिक्स पे लिखी हुई सबसे प्राचीन पुस्तक मानी जाती है, उसका नाम है निकोमेकियन एथिक्स। उसका नाम क्या है? निकोमेकियन एथिक्स। अरस्तु ने लिखी है। इस पुस्तक में इन्होंने एक अवधारणा दी, एक कॉन्सेप्ट दिया, और उस कॉन्सेप्ट का नाम है यूडेमोनिया। उस कॉन्सेप्ट में उन्होंने ये कहा कि जो आपकी सफलता है वो आपकी सफलता किसमें है? आत्मसंतोष और आत्मपूर्णता में है। सफलता क्या है? जब किसी कार्य को करने पे आप आत्मसंतोष महसूस करें या आत्मपूर्णता महसूस करें तो वही क्या है? सफलता है। या जीवन में आत्मसंतोष प्राप्त करना या आत्मपूर्णता को प्राप्त करना ही क्या है? सफलता है। ये बात हमने किसने कही? ये बात हमसे किसने कही? ये बात हमसे कही अरस्तु ने। ये बात हमसे किसने कही? अरस्तु ने कही। जब आपको सफलता लिखनी हो तो भाई आधुनिक हिसाब से, आधुनिक विचार के हिसाब से आप लिख सकते हो, आधुनिक तो आप ये कहोगे कि भाई आधुनिक समाज में आधुनिक दृष्टिकोण से तो भौतिक सफलता ही सच्ची सफलता मानी जाती है, भौतिक सफलता ही हमारी सफलता मानी जाती है। लेकिन यदि सफलता को हम गहरे अर्थों में समझना चाहें तो अरस्तु की यूडेमोनिया की अवधारणा से हमें पता चलता है कि सफलता केवल भौतिक उन्नति नहीं है, बल्कि सफलता है आत्मसंतोष की प्राप्ति, आत्मपूर्णता को प्राप्त करना। आत्मपूर्णता को प्राप्त करना भी, करना ही क्या है? सफलता है। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कन्फ्यूशियस एक बात कहते हैं। कन्फ्यूशियस ये चीन के दार्शनिक हैं। ये कहाँ के दार्शनिक हैं? कन्फ्यूशियस चीन के दार्शनिक हैं और ईसा पूर्व के ही दार्शनिक हैं। ये भी एक बात कहते हैं कि आत्मा प्रकृति, ये क्या कहते हैं कि आत्मा, प्रकृति और समाज के बीच संतुलन, समाज के बीच संतुलन बनाकर जीना ही या आत्मा समाज के बीच संतुलन ही सफलता है। कितनी गहरी लाइन एक ही लाइन में लिख कह दी यार, कितनी बड़ी बात कह दी है कि आत्मा, प्रकृति और समाज, इन तीनों के बीच संतुलन बना दो। अब आज के समाज को देखोगे तो वर्तमान समाज तकनीकी रूप से कितनी प्रगति कर रहा है, कितने भौतिक साधन कितने लोगों के पास हैं, लेकिन प्रकृति से दूर होते जा रहे हैं। प्रकृति को उनसे ना केवल दूर हो रहे हैं बल्कि प्रकृति का बहुत ज्यादा नुकसान कर रहे हैं। जैसे हमको मोबाइल फोन चाहिए, सच्ची सफलता है मेरे पास आईफोन होना चाहिए, भले ही मेरी किडनी गायब हो जाए। आईफोन को लोग सफलता का प्रतीक मान लेते हैं, मतलब बड़े लोग तो नहीं मानते, समझदार लोग तो निब्बा निब्बी कोई दुनिया में कहते हैं ना, स्टूडेंट्स, टीचर्स, स्टूडेंट्स की दुनिया में। अब आप ये एक बात देखिए, सभी को यदि आईफोन चाहिएगा तो आईफोन चाहिए, सभी को क्या चाहिए, तेज स्पीड चाहिए, इंटरनेट चाहिए, मेरे को भी चाहिए, खैर सबको ही चाहिए। लेकिन उस इंटरनेट की वजह से कितने सारे पक्षियों पे विपरीत असर पड़ रहा है, ये हम नहीं सोच रहे, वो हम प्रकृति के बारे में नहीं सोच रहे। हम कह रहे हैं हम सफल हो रहे हैं, देखो इंटरनेट की स्पीड बढ़ती जा रही है, लेकिन हम उसको पूर्ण पूर्ण सफलता कैसे कहेंगे जब हम प्रकृति का नुकसान कर रहे हैं। ये कन्फ्यूशियस साहब कह गए। यहाँ आत्मा का मतलब वो वाली आत्मा नहीं जो रात को दिखाई देती है, यहाँ आत्मा से मतलब व्यक्ति का स्वयं का पूर्ण होना है। गांधी जी के सात पाप की अवधारणा है, और गांधी जी के जो सात पापों की अवधारणा है उनमें से एक अवधारणा में वो क्या कहते हैं कि अंतरात्मा के बिना सुख, यदि कोई ऐसा सुख है जिसमें सुख में आपकी अंतरात्मा गवाही नहीं दे रही, वो सुख आपका क्या है, पाप ही गिना जाएगा। तो कन्फ्यूशियस साहब के विचार को लेकर के आओ कि वर्तमान हिसाब से भौतिकवादी युग है, हम नए नए तकनीकी की तरफ बढ़ रहे हैं, इसी को सफलता मान रहे हैं, लेकिन कन्फ्यूशियस कहते हैं कि जब तक आत्मा, प्रकृति और समाज के बीच संतुलन नहीं होगा तब तक हम उसे सफलता मान ही नहीं सकते। हम उसको कैसे सफलता कह देंगे? और हमको क्या करना है, यदि अपने जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो इनके बीच में क्या करना होगा, संतुलन बना करके रखना ही होगा। यदि आपको देखो लिखना तो दो या तीन लोगों को ही है, इससे ज्यादा लिखना नहीं है, मैं केवल समझाने के लिए और बता देता हूं आपको। जैसे फ्रेडरिक नीत्शे और अरविंदो घोष, फ्रेडरिक नीत्शे जर्मनी से बिलोंग करते थे, बाद में रूस के साथ ये जुड़ गए, या रूस की नागरिकता शायद उन्होंने ले ली, ऐसा कुछ हुआ। फ्रेडरिक नीत्शे इनका नाम था। मोटी मोटी मूछें रखते थे, लंबी लंबी। इनका एक बहुत ही प्रसिद्ध, अ, कथन क्या है, गॉड is dead, भगवान मर चुका है।
क्यों नीत्शे का ईश्वर मर चुका, एक कविता की पंक्ति है। तो नीत्शे क्या कहता है, नीत्शे और अरविंदो घोष दोनों ने ही लगभग एक जैसी विचार दिया। वो क्या दिया था, सुपरमैन की अवधारणा दी। सुपरमैन की अवधारणा दी का मतलब ये नहीं कि सुपरमैन आएगा ऐसे करते हुए, नहीं। इन्होंने ये कहा कि मनुष्य अपना क्या कर रहा है, अभी प्रगति कर रहा है और धीरे धीरे मनुष्य के अभी और प्रगति होना है, अभी उसकी आ-, जो उसका बड़ा उद्देश्य है उसकी पूर्ति के लिए उसको और ज्यादा अपने, अपने आप को क्या करना है, विकास करना है। तो फ्रेडरिक जो नीत्शे है, नीत्शे की स्पेलिंग बहुत कठिन है भाई, है ना, मुझसे लिखी नहीं जाएगी, N E I T Z H E ऐसा कुछ है ना। तो नीत्शे साहब ये कहते हैं कि अपनी सीमाओं से ऊपर उठकर अद्वितीय, अपने अद्वितीय उद्देश्य को प्राप्त करना ही सफलता है। अपनी सीमाओं से ऊपर उठ करके अद्वितीय उद्देश्य को, अपने अद्वितीय, अद्वितीय ऐसे ही लिखते हैं क्या, अद्वितीय, अद्वितीय, सॉरी यार, हम्म, अद्वितीय ऐसे लिखा जाएगा। अद्वितीय उद्देश्यों की प्राप्ति, अपने अद्वितीय उद्देश्य की, क्योंकि मनुष्य का उद्देश्य अलग है। ये कौन कह रहा है, फ्रेडरिक नीत्शे कह रहा है, और सुपर जो अपना अरविंदो घोष है भारतीय दार्शनिक, वो भी यही कहते हैं। हमारे जो इमैनुअल कांट हैं, बहुत बड़े साहब हैं इमैनुअल कांट, बहुत बड़े साहब। ये क्या क्या कहते हैं कि कर्तव्यों का पालन करना ही, कर्तव्य पालन ही क्या है, सफलता है। कितनी आसान बात कही है ना, बहुत आसान बात कह दी भाई इन्होंने। पर इनका नाम है इमैनुअल कांट। इनकी आसान से आसान बात भी बहुत कठिन होती है। 1781 में इनकी पुस्तक आई, critics, critic of pure reason. लोग समझ ही नहीं पाए कि लिखा क्या है। 1787 में इनको व्याख्या करनी पड़ी उस पुस्तक की, उसमें कई सारे उदाहरण जोड़ने पड़े ताकि लोग समझ जाएं। तो इतने महान दार्शनिक रहे हैं इमैनुअल कांट, मतलब कठिन थे इसलिए महान नहीं है, मतलब बहुत ही गहरी अवधारणा इन्होंने दी। क्योंकि इनका जो कर्तव्य पालन है ना, इनके कर्तव्य पालन में कोई किंतु परंतु नहीं जुड़ता, किसी भी प्रकार का, किसी भी सिचुएशन में। ये कह रहे हैं यदि तुम्हारा कर्तव्य है तो वो करना ही है। ऐसे तो गीता भी कहती है ना, कर्म किए जा फल की इच्छा मत कर तू इंसान। ये तो, और गीता में कई बार क्या होता है कि एक अवधारणा आती है जो हम बाद में देखेंगे। ये कहते हैं कि चाहे दुनिया में हो जाए कैसी भी मुसीबत, नैतिक रहना है तो रहना ही है, जो कर्तव्य है वो करना ही है।
चाहे आपका इंटरव्यू छूट जाए, लेकिन यदि किसी गरीब की मदद करनी है तो मतलब करनी है, भले इंटरव्यू छूट जाए तुम्हारा। तो कांट बहुत ज्यादा कठोरता के साथ कहते हैं, इसीलिए इनका इतना सरल वाक्य कि भाई कर्तव्य पालन ही सफलता बहुत ज्यादा कठोर लगता है। और लगभग यही बात हमारी कौन सी पुस्तक कहती है, भगवत गीता भी यही बात कह देती है। भगवत गीता क्या कहती है, सफलता क्या है कि सत्य, धर्म और सत्य पर आधारित कर्तव्य पालन ही सफलता है। मतलब यही बात कांट भी कहता है। कांट थोड़ा धर्म से नहीं जोड़ता है इस बात को, इसमें थोड़ा धर्म शब्द आ गया है, मतलब वही है। तो इतने सारे लोग हैं, इतने सारे लोगों ने अब आपको सफलता की परिभाषा समझा दी है, आप इन लोगों के आधार पर लिख सकते हो। यदि आपको अभी भी सब्र नहीं है कि नहीं भाई कुछ और बताता हूं, मैं ऐसे ही बता देता हूं। जीन पॉल सार्त्र हैं, उन्होंने कहा कि भाई व्यक्ति का है, प्रत्येक व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि वो पूरी तरीके से अपने आप को स्वतंत्र करे जितने भी बंधनों में जकड़ा हुआ है उनसे, और स्वतंत्र करके अपने जीवन को क्या करे, अपने जीवन को क्या करे, वो एक अर्थ दे अपने स्वयं, क्योंकि अस्तित्ववादी विचारक रहे हैं ना जीन पॉल सार्त्र, तो अस्तित्ववादी विचारक रहेगा तो वो क्या कहेगा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता की बात कहेगा, एक जीवन को एक मायने, एक अर्थ देने की बात करेगा। तो ये जीन पॉल सार्त्र ने हमारे ने ये बात कही है। अब ये सब लिखने के बाद में आप क्या करोगे, उदाहरण जोड़ देंगे। और सबसे पहला उदाहरण ही आप किसका जोड़ो, गांधी जी का जोड़ो, सबसे बेस्ट है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में रहे हैं गांधी जी, हमारे राष्ट्रपिता भी रहे हैं। और गांधी जी की सफलता की परिभाषा लिखने के बाद इनका उदाहरण लिखना। गांधी जी ने यह कहा था कि नैतिक साधनों से प्राप्त, नैतिक साधनों से प्राप्त लक्ष्य ही सच्ची सफलता है। नैतिक साधनों से प्राप्त नैतिक लक्ष्य ही सच्ची सफलता है। अब गांधी जी का उदाहरण लिखो कि इन्होंने नैतिक साधन ही अपनाए अपनी नैतिक लक्ष्य, जैसे भारत को आजादी दिलानी थी, दक्षिण अफ्रीका में जो संघर्ष किया, तो उन्होंने क्या नैतिक साधन अपनाए, सत्य और अहिंसा का अपनाया, त्याग का अपनाया। चौरी चौरा की एक घटना हो गई, चूंकि ये उसके पक्ष में नहीं थे तो इसलिए उन्होंने तुरंत आंदोलन को बंद कर दिया, जबकि आंदोलन अपने चरम पे था और बहुत सफल हो रहा था। लेकिन चूंकि इनका मानना था कि हमारे साधन भी नैतिक होने चाहिए, इसीलिए उन्होंने आंदोलन वापस ले लिया। और अब इनका संघर्ष लिख दो, इनका त्याग लिख दो। त्याग क्या लिखोगे कि गांधी जी इतने महान हुए, इतने सफल हुए, लेकिन इस क्रम में उनसे, उनसे उनका परिवार छूट गया। गांधी जी का एक बेटा था जिसका नाम था हरीलाल, जिसका जन्म हुआ था शायद उन्नीस सौ तो नहीं, अठारह सौ अट्ठासी में, और मृत्यु हुई थी गांधी जी वाली साल ही 1948 में।
इसकी और गांधी जी की बहुत भयंकर, मतलब ये गांधी जी से बहुत नाराज रहा। ये बेचारा बहुत गरीब रहा, इसने ईसाई धर्म को भी अपना लिया और बहुत गरीबी में इसकी मृत्यु हुई, बहुत बुरी परिस्थितियों में। गांधी जी और गांधी जी को पता था कि मेरा पुत्र किन परिस्थितियों में। एक्चुअली क्या था कि उसको विदेश जाना था, गांधी जी उस समय स्वदेशी का झंडा उठाए हुए थे, तो बात बिगड़ गई, नहीं जाने दिया। फिर यहीं से बात बिगड़ गई। पिता पुत्र में तो बात वैसे ही आपको पता ही है, लगभग बिगड़ने के कगार पे ही रहती है। इनके चार पुत्र थे और चारों ही पुत्रों में से किसी एक पुत्र से ही इनके संबंध थोड़े अच्छे थे, ठीक ठाक थे, मतलब बाकियों से कोई बहुत अच्छे संबंध थे नहीं। हालाँकि उन्होंने इनके विचारों को आगे बढ़ाया, एक दो पुत्रों ने इनको ने, जैसे एक पुत्र ने शायद इनका जो दक्षिण अफ्रीका वाला अखबार था उसको एडिटिंग की, उसके एडिटर बने और ये सब किया, पर फिर भी गांधी जी को परिवार छोड़ना पड़ा ना, बहुत संघर्ष करना पड़ा। गौतम बुद्ध थे, राजा थे, राजसी वैभव था, सब कुछ था, सब कुछ छोड़ा, तब जाके गौतम बुद्ध बने, तब जाके भगवान गौतम बुद्ध बने। यदि वो वो सब कुछ नहीं छोड़ते तो भगवान गौतम बुद्ध बन ही नहीं पाते वो। और यही महावीर स्वामी जी के बात में, बारे में भी बात है कि एक पंक्ति है कि उम्र कटी एक रोने में, कि लंका में एक उम्र कटी और रात कटी रोने में, तब जाकर बात समझ आई सोने के हिरण नहीं होते। के बिछड़ सही ऐसा कुछ है, एक उम्र कटी रोते रोते तब जाकर बात समझ आई सोने के हिरण नहीं होते। हिरण कभी सोने के नहीं होते। सफलता दिखती है, लोग पागल हो जाते हैं भाई। जैसे बहुत एक एग्जांपल देखो, लड़कियाँ पागल हो जाती हैं किसको, एक्ट्रेसों को देख करके, फिल्मी दुनिया को देख करके। लोग, लड़के भी होते हैं, लड़कियाँ भी होती हैं। आप जितने भी एक्ट्रेस हैं उनसे पूछो उनका कितना संघर्ष है, उन्होंने उनको क्या क्या छोड़ना पड़ा, क्या क्या त्याग करना पड़ा। मल्लिका शेरावत का एग्जाम्पल आप लेकर के देखो, अब मतलब कहने को तो हँसी आ सकती है ना, राखी सावंत का एग्जाम्पल लो, कहने को हँसी आ सकती है आप लोगों को, ठीक है, पर आप ये तो सोचो उन बेचारियों को कितना संघर्ष करना पड़ा होगा, समाज के, परिवार के कितने ताने सहन करने पड़े होंगे। हो सकता है समाज ने, परिवार ने, सबने त्याग दिया हो। वो जो सफलता देख रही है, वो महसूस कर रही है क्या उनकी अंतरात्मा भी उनके साथ में है कि नहीं है, ये भी तो वही बात है ना। गांधी जी कहते थे अंतरात्मा के बिना सुख, सफलता तो दिख जाती है, सफलता के पीछे संघर्ष नहीं दिखते ना। वसीम बरेलवी साहब का एक शेर है, मेरे को याद आ गया वो, कि जिस दिन से चला हूँ जिस दिन से चला हूं मेरी मंजिल पे नजर है, इन आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा। और ये फूल मुझे कोई विरासत में मिले हैं, ये फूल मुझे कोई विरासत में मिले हैं, तुमने मेरा कांटों भरा दामन नहीं देखा, या तुमने मेरा कांटों भरा बिस्तर नहीं देखा। सफलता दिखती है, उसके पीछे की कहानी नहीं दिखती। और यही बात दलाई लामा साहब कह रहे हैं। हमारे यहाँ भारतीय परंपरा में दान के बारे में भी यही बात कही जाती है कि दान उतना ही बड़ा माना जाएगा जितना बड़, जितना उससे उसको कर देने से आपको कष्ट होता है। यदि आप बहुत करोड़पति आदमी हो और सौ रुपये आपने दान में दे दिए तो आपको क्या ही फर्क पड़ता है। एक कहानी पड़ी थी बचपन में कि एक झोपड़ी थी, एक साधु महात्मा थे बेचारे, आराम से मस्त सोए हुए थे, कोई टेंशन नहीं। बारिश हो रही थी बाहर, अंधेरी रात, अचानक से एक व्यक्ति और आ गया। उसने कहा महाराज खोलो खोलो। महाराज ने कहा कि भाई क्या है कि अंदर आना है। महाराज ने कहा भाई मेरी झोपड़ी बहुत छोटी है, इसमें केवल एक ही आदमी सो सकता है। तो उसने कहा कि ठीक है महाराज मैं चला जाता हूँ। महाराज ने कहा अरे जाएगा क्यों, एक आदमी सो सकता है पर दो आदमी बैठ तो सकते हैं ना। तो ये हो जाता है। फिर दो आदमी और आ जाते हैं, तो फिर उस कहानी में क्या होता है कि दो आदमी बैठ सकते हैं तो क्या हुआ, चार आदमी खड़े भी हो सकते हैं। तो इस प्रकार की जो चीजें जो होती हैं कि त्याग आपका त्याग बताएगा कितनी चीजें आपने छोड़ी हैं। यदि आपने कुछ छोड़ा है और जितनी बड़ी चीज आपने छोड़ी है, जितना बड़ा त्याग आपने किया है, आपकी सफलता के मायने उतने ही बड़े माने जाएंगे। आप कहां से आए हो, किन किन चीजों का त्याग आपने किया, वो सारी की सारी चीजें हैं। आधुनिक विचारधारा तो, तो आप लिख ही दोगे कि भाई आधुनिक विचारधारा क्या कहती है। आधुनिक विचारधारा तो कहती है कि भाई भौतिकवादी युग है, कि भाई भौतिक संपदाएं जितनी होंगी, धन जितनी हम अर्जित करेंगे, यही है। यहां आप चाहो तो अमर्त्य सेन को जोड़ सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छे अपने अर्थशास्त्री रहे हैं, जिन्होंने कैपेबिलिटी अप्रोच दी। और इसमें उन्होंने यह कहा कि प्रत्येक व्यक्ति का ये उद्देश्य का ये कर्तव्य है कि वो अपने आप को इस योग्य बनाए कि वो समाज का भला कर सके। कैपेबिलिटी अप्रोच, अपने आप को इस कैपेबल बनाए कि समाज की भलाई में योगदान दे सके, तभी तो आदमी सफल माना जाएगा। जब सोशल मीडिया पर जो सफलता मिलती है ना, जितनी जल्दी सफलता मिलेगी उतनी जल्दी गायब भी हो जाएगी।
कितने सारे लोग ऐसे होते हैं सोशल मीडिया पे जो बहुत फेमस हो जाएंगे और उनकी कोई रील वायरल हो गई, कोई एक गाना वायरल हो गया, कोई उनका डांस वायरल हो गया। कितने सारे टीचर्स के साथ ऐसा होता है हमारे जैसों के साथ में, एक बार वायरल हो जाती है और कुछ समय तक बहुत ज्यादा लोग चर्चाओं में रहते हैं, कुछ समय बाद सब भूल जाते हैं, क्योंकि रातों रात जो सफलता आती है वो रातों रात चली भी जाती है। लंबी सफलता के लिए लंबा संघर्ष होता है। लेकिन जैसे इस टीचर की बात मैं कह रहा हूं, तो जिस टीचर के कंटेंट में दम होगा वो लंबे समय तक टिक पाएगा, लंबे समय तक काम कर पाएगा। वास्तव में टीचर भी वही होगा, बाकी के तो टीचर नहीं होकर के कुछ और ही होते हैं, जो कि यदि कंटेंट उनके पास नहीं है तो किसी के पास, यदि मेरे पास भी नहीं है तो मैं भी वैसा ही हूँ, उसी क्वालिटी में आता हूँ। मान लो मैंने एक रील पे कोई भी डांस कर दिया, कच्चा बादाम हो गया, पतली कमरिया, कितने सारे होते हैं जो वायरल होते रहते हैं ना, पर एक बार ही वायरल होगा ना, रोज रोज हो जाता है क्या? आज वो बच्चे, आज वो लोग कहाँ हैं जो कि इन चीजों पे किए थे? तो यदि आप देखोगे तो वो बहुत लंबे समय तक सफल नहीं रहोगे, रहेंगे केवल कुछ ही दिन तक सफल रहेंगे वो, और कुछ दिनों के बाद लोग भूल जाएंगे उनको, क्योंकि जब तक चर्चा में है तब तक तो ठीक है, क्योंकि ये सामाजिक युग है ना, सोशल मीडिया का युग है, लोग बहुत जल्दी एक तो नई न्यूज आती है, पुरानी न्यूज को सब भूल जाते हैं, एक नया कुछ वायरल होता है, पुरानी चीजों को सब भूल जाते हैं। तो सफलता, स्थायी सफलता आपको चाहिए, लंबी सफलता चाहिए। जैसे थॉमस अल्वा एडिसन क्या कहते हैं कि मैं हजार बार असफल हुआ, कितने लोग कितनी बार असफल हुए होंगे, तो वो वाली की बात है। ये सब कुछ लिख दोगे कि इसमें कुछ और भी लिखाऊं मैं आपको? आपको चाहिए तो इसमें लियो टॉल्स्टॉय का उदाहरण भी आप चाहो तो जोड़ सकते हो, जिन्होंने क्या किया था, what man live by, what man live by, और एक जो उनकी पुस्तक है उसमें उन्होंने ये कहा था कि भाई सच्ची सफलता किसमें होती है, प्रेम में, परोपकार में, आत्मज्ञान में। तो इन सब के बेस पे आप ये लिख सकते हो कि भाई सफलता केवल लक्ष्य प्राप्ति नहीं है, सफलता है आत्मा की शांति, सफलता है संतोष की प्राप्ति, सफलता है प्रकृति के साथ न्याय करते हुए चलना, सफलता है समाज को साथ लेकर के चलना, सफलता है सभी की भलाई के लिए कार्य करना, और सफलता है कि पूरी मानवता को आगे लेकर के जाना। मेरे अकेले आगे जाना सफलता नहीं है कि साथ ही हाथ बढ़ाना, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना। मतलब साहिर लुधियानवी साहब का गाना है एक फिल्म में, नया दौर एक फिल्म है, उसमें बहुत पुरानी फिल्म है, नाम तो उसका नया दौर है पर फिल्म पुरानी है, लेकिन उस दौर में तो वो नया ही दौर था ना, पुराना दौर तो था ही नहीं। तो समय का एक अपना प्रभाव है। बर्गसां को हम पढ़ेंगे क्या टॉपिक नंबर पांच में पढ़ेंगे तो नहीं, हल्का सा जिक्र आएगा आत्मपूर्णतावाद में उनका, तब मैं आपको उनका समय की थ्योरी बताऊंगा कि समय कैसे काम करता है, और उनकी और आइंस्टीन का जो समय का रिलेटिविटी की जो थ्योरी आइंस्टीन ने जो दी है, उनकी हम थोड़ी सी तुलना करके देखेंगे कि समय कैसे प्रवाहित होता है। समय केवल एक ही डायमेंशन में है कि या टाइम के भी कई सारे डायमेंशन होते हैं, और फिर उन दोनों के विचारों की तुलना हम किससे करेंगे, ब्लैक होल से करके देखेंगे।
क्योंकि ब्लैक होल में सिंगुलैरिटी एक पॉइंट होता है। इंटरस्टेलर यदि आपने एक फिल्म देखी हो तो, कि किस प्रकार पृथ्वी पर समय अलग गति से चलता है, किसी अन्य ग्रह पर समय अलग गति से चल सकता है। तो बर्गसां, हेनरी बर्गसां एक विचारक रहे, उन्होंने उस टाइम पे क्या विचार दिए, आइंस्टीन का विचार उससे कैसे मैच खाता, उन दोनों के बीच बातचीत भी हुई थी, बर्गसां और आइंस्टीन के बीच में चर्चा भी हुई थी। तो पूरे दृष्टिकोण को हम अच्छे से समझेंगे जब हम टॉपिक नंबर पांच में हेनरी बर्गसां को थोड़ा सा पढ़ेंगे, ज्यादा तो नहीं पढ़ेंगे क्योंकि अपने सिलेबस में है ही इतना सा, है ना। फिलोसफी में होता तो फिर अलग बात होती, फिर तो हम उनको बर्गसां को तीन घंटे तो देते ही देते कम से कम, हो सकता है ज्यादा भी देने पड़ जाते, बट पर उनकी टाइम की थ्योरी बहुत शानदार है, जबरदस्त, आप पढ़ोगे तो मजा ही आ जाएगा। और आइंस्टीन का जो टाइम रिलेटिविटी की जो थ्योरी आइंस्टीन ने दी, उससे तुलना करके देखना फिर उसकी, तो मजा आएगा। ठीक है, तो आप ये लिख लोगे ये सब, तो बहुत ज्यादा कुछ है नहीं, मैंने मेरे हिसाब से मैंने इसमें बहुत ज्यादा चर्चा कर ली, इतनी ज्यादा चर्चा करनी भी नहीं चाहिए। आपको किसी सिविल सेवक का उदाहरण भी इसमें जोड़ना हो तो जोड़ देना, टी एन शेषन साहब का जोड़ दो, क्योंकि कितने सारे बेचारे विवादों में रहे वो, बहुत विवादों में रहे वो, और लेकिन इसके बावजूद उन्होंने चुनावों में, चुनाव प्रक्रिया में उन्होंने नैतिकता को या ईमानदारी को या निष्पक्षता को स्थापित करने की कोशिश की। तो ये सारी की सारी बातें हैं। उम्मीद है ये आंसर आप लिख पाओगे। यदि कोई और दिक्कत आती है इसका आंसर लिखने में तो और पूछ लेना भाई, और बता देंगे, चर्चा कर लेंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़े, चलिए। अगला जो प्रश्न है हमारा वो है दो हज़ार बाईस में बस दो ही प्रश्न आए थे, दो ही ये कथन आए थे, और हम चाहते तो इनको टॉपिक नंबर पांच के लिए भी छोड़ सकते थे, पर ठीक है, अब हमने यहाँ चर्चा कर ली तो कोई बात नहीं है। अब टॉपिक 2021 का एक प्रश्न है, वो हम देख लेते हैं। क्या है 2021 का प्रश्न कि identify five ethical traits on which one can plot the performance of a civil servant, justify their inclusion in the matrix. यानी कि वो पांच नैतिक गुण बताने, इसमें तो लक्षण अनुवाद किया UPSC ने, तो उन वो पांच नैतिक लक्षण बताने हैं जिनके आधार पर हम लोक सेवक के कार्य का निष्पादन करते हैं, लोक सेवक के कार्य का परफॉर्मेंस सिविल सर्वेंट की देखते हैं, और उनको ही हमने क्यों शामिल किया है पांच को ही, उनका औचित्य भी हमको बताना, जस्टिफाई करना है कि हमने उन पांच को ही क्यों लिया है, हमने केवल उन पांच गुणों को ही क्यों लिया, किसी और गुणों को क्यों नहीं लिया। देखो ये प्रश्न यदि आप देखोगे तो टॉपिक नंबर जो हमारा चार है, एप, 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 एप्टीट्यूड, अभिरुचि, उससे संबंधित है।
उससे ज्यादा जुड़ता है। पर ठीक है, अब यहाँ पे भी हम हल्की सी चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि देखिए वहां पे जब हम पढ़ेंगे ना तो क्या क्या पढ़ेंगे, ईमानदारी पढ़ेंगे, सत्यनिष्ठा पढ़ेंगे, पारदर्शिता पढ़ेंगे, करुणा पढ़ेंगे, सिंपैथी पढ़ेंगे, एम्पैथी पढ़ेंगे क्या होता है, अकाउंटेबिलिटी क्या होती है, रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, ये टॉपिक नंबर छह से भी जुड़ता है। तो इन सबको हम देखेंगे, विस्तार से देखेंगे। अभी तो क्योंकि हम अकाउंटेबिलिटी पे ही एक घंटा खर्च करेंगे, ट्रांसपेरेंसी पे ही तीस मिनट पैंतालीस मिनट खर्चा करेंगे, तो अच्छे से समझ में आएंगी। सिंपैथी पे तो हो सकता है कि एक घंटा हमको खर्च करना पड़े सिंपैथी एम्पैथी के अंतर को समझने के लिए, तो कंपैशन से वो किस तरीके से जुड़े हैं तो दो घंटे हो जाएंगे, तो इसलिए। लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे हल्का सा जिक्र उनका बता देता हूँ, समझा देता हूँ। अब लिस्ट में वो है, ये लिस्ट मैंने ही बनाई है हालांकि, ठीक है। और तो 2021 का ये प्रश्न है, तो हमको क्या बताना है, पांच नैतिक लक्षण, लक्षण बताने हैं और उनका औचित्य बताना है। पांच नैतिक लक्षण किन के लिए, लोक सेवक के लिए, जो लोक सेवक में होनी चाहिए। मेरा हमेशा से ये मानना है, निश्चित मैंने ये बात हो सकता है कई बार कई रिपीट भी कर दी होगी, उदाहरण दो बात समझ में आ जाती है, बात खत्म करो। कुछ एक सिविल सेवकों के जो अच्छे अच्छे सिविल सेवक हैं ना, उनके नाम ले लो जो बहुत अच्छे रहे हैं, जिन पे विवाद भी कम हो, जैसे मेट्रोमैन ई सी ई, ई श्रीधरन साहब, मेट्रोमैन ई श्रीधरन, इनका नाम ले लो। अनिल बोर्डिया का नाम ले लो, अनिल बोर्डिया साहब जिन्होंने लोक जुम्बिश में राजस्थान में शिक्षा के क्षेत्र में काफी अच्छा काम किया, इनका हम एक जो है वो नाम जोड़ सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको नाम जोड़ना हो तो अरुणा राय को जोड़ सकते हैं। हालांकि अरुणा राय के नाम के साथ में काफी विवाद भी जुड़ते हैं, लेकिन फिर भी ठीक है, अरुणा रॉय को ले लो आप। अब विवाद है तो हम क्या ही कर सकते हैं। देखो कुछ गुण तो किसी ना किसी में होंगे तभी तो उन्होंने काम किया। इन्होंने सूचना के अधिकार के लिए बहुत अच्छा काम किया अरुणा राय को, अरुणा राय ने, तो हम इनका नाम लेंगे ही। इसके अलावा देखो, पहली बात तो ये देखिए, जैसे इसका हम उदाहरण लिख, वो उत्तर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे वो बता देता हूं पहले एक बार। अब ये लिस्ट हम पूरी करेंगे। सबसे पहले भूमिका लिख दी दो पंक्तियों में। भूमिका के बाद में आप बताओगे कि कौन कौन से गुण सब सर्वश्रेष्ठ है, पांचों गुणों को एक साथ लिख दो। लिखने के बाद में हम उनके औचित्य को स्पष्ट करेंगे तो एक गुण को लेंगे, उसके औचित्य को स्पष्ट करेंगे, एक उदाहरण देंगे, इनमें से किसी एक को उसके उदाहरण में डाल देंगे, उसका कार्य लिख देंगे, सबसे इंपॉर्टेंट काम। जैसे ई श्रीधरन का सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है, मेट्रो प्रोजेक्ट इन्होंने पूरा किया पूरी ईमानदारी के साथ में। अनिल बोर्डिया साहब ने शिक्षा के क्षेत्र में बहुत जबरदस्त काम किया है। अभी झारखंड के एक आईएएस अधिकारी हैं जो बहुत ज्यादा चर्चाओं में हैं, जिन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में काम किया है। मैंने कल भी आपको बताया था एआई की मदद से, तो उनका नाम हम लिख सकते हैं।
अरुणा रॉय का नाम हम लिख सकते हैं। आप चाहो तो मंजू राजपाल का नाम भी आप लिख सकते हो, जिन्होंने जिन्हें दा, दा, दादी सा के नाम से कहते हैं, जाना जाता है। मंजू राजपाल का नाम भी इसमें लिख सकते हो। गांधी जी का कोई कथन डाल देंगे, जैसे गांधी जी का ये कथन आप डाल देना कि जिस परिवर्तन को आप दूसरों में देखना चाहते हैं पहले उस परिवर्तन को स्वयं में लेके आइए। तो ये क्या हो जाएगा, गांधी जी का एक लाइन हो जाएगी, कथन हो जाएगी। और इसीलिए हम कहते हैं कि ऐसे ऐसे कर देंगे तो पांच <clears throat> लोग जोड़ देंगे, है ना। एक कन्नन गोपीनाथन का नाम जोड़ दो इसमें, कन्नन कन्नन गोपीनाथन। एक राकेश कुमार ऐसा कुछ एक व्यक्ति और है जिन्होंने शायद कर्नाटक में बाढ़ वगैरह आई थी तो वहां कुछ अच्छा काम किया था, तो उनका नाम हम जोड़ देंगे। और इसके अलावा एक और व्यक्ति हैं जिनका नाम हम जोड़ सकते हैं, <clears throat> आदिवासी समुदाय के लिए काम किया था, शायद वो सरदार हैं या क्या नाम है उनका, फकीर चंद औरा। फकीर चंद औरा जो है, इनका उदाहरण भी हम इसमें जोड़ देंगे। और <clears throat> रमेश कुमार, कर्नाटक में इन्होंने काम किया था, रमेश कुमार। और जब ये सब नाम याद नहीं आए तो आपके इलाके में कोई ना कोई एसडीएम होंगे, कोई ना कोई डीएम होंगे, उनका नाम लिख देना। ध्यान रखना वो उनका नाम बस विवादों में ना हो, पर उनका नाम लिख देना और एग्जाम्पल जोड़ देना कि उन्होंने हमारे इलाके में बहुत ईमानदारी से काम किया है, बहुत कुछ सुधार किए। तो पांच गुण यदि आपको लिखने होंगे तो कौन कौन से लिख दोगे आप? सबसे पहले लिख देना, हमारी पुस्तक का नाम ही क्या है, इंटीग्रिटी, तो सबसे पहला इंटीग्रिटी लिख देना। इंटीग्रिटी, सत्यनिष्ठा या ईमानदारी, जो भी आप शब्द लेना चाहो, सत्यनिष्ठा ले लेना चाहे ईमानदारी ले लेना। वैसे तो इनमें बहुत ज्यादा अंतर होता है जो कि हम आगे देखेंगे। यहां के लिए तो आप एक ही शब्द ले लोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दूसरा आप क्या ले लोगे, अकाउंटेबिलिटी, यानी कि उत्तरदायित्व। अकाउंटेबिलिटी लिख लोगे। अकाउंटेबिलिटी के साथ में ही आप जिम्मेदारी भी लिख दोगे, रेस्पॉन्सिबिलिटी। हालांकि इनको समझने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन ठीक है, उत्तरदायित्व और जिम्मेदारी में से कोई भी एक लिख दोगे। इसके अलावा नंबर तीन पे आप क्या ले लोगे, करुणा ले लेना। करुणा बहुत ज्यादा चर्चाओं में है आजकल, एजुकेशन में भी बहुत ज्यादा चर्चाओं में है। करुणा के साथ में ही सिंपैथी और एम्पैथी, इसके बाद में ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है। और और क्या लिख सकते हो आप? ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता। पारदर्शिता का गुण भी होना ही चाहिए ना, ट्रांसपेरेंसी। अकाउंटेबिलिटी मैंने आपको बता ही दिया, ट्रांसपेरेंसी। तो एक दो तीन चार हो गए ट्रांसपेरेंसी। और आप क्या लिखोगे? फेयरनेस लिख देना, निष्पक्षता। तो ये पांच गुण सबसे इंपॉर्टेंट है। भाई आप क्या चाहते हो आपके यहाँ का जो लोक सेवक हो उसमें कौन कौन से गुण हों? तो सबसे पहले तो वो ईमानदार होना चाहिए, दूसरा उसमें पूरी तरीके से उत्तरदायित्व की भावना होनी चाहिए, वो समाज के प्रति अपने उत्तरदायित्व को समझे, अपनी जिम्मेदारी का एहसास हो उसको। तीसरा वो समाज के सभी वर्गों के प्रति उसके मन में करुणा हो, वो सबके साथ संवेदनशीलता के साथ व्यवहार करे। संवेदनशील नहीं होगा तो कुछ वर्गों के लिए वो अच्छे फैसले नहीं ले पाएगा। और क्या होना चाहिए उसमें? चौथा गुण, भाई काम तो वो कर रहा है लेकिन काम में भी पूरा क्या होना चाहिए? पारदर्शिता होनी चाहिए। यदि कहीं पारदर्शिता नहीं होगी तो फिर भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी, इनके आरोप लग जाएंगे। और एक और गुण जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो क्या है आपका? निष्पक्षता, फेयरनेस होना चाहिए। निष्पक्ष नहीं होगा और भेदभाव यदि करने वाला होगा तो फिर कैसे काम चलेगा? तो इस प्रकार से है। तो जब आप ईमानदारी पे लिखें तो श्रीधरन साहब का ही नाम जोड़ देना कि मेट्रो मैन ई श्रीधरन साहब, जिन्होंने मेट्रो प्रोजेक्ट को पूरा किया, इतने बड़े मेट्रो प्रोजेक्ट को इन्होंने पूरा किया, जैसे कलकत्ता मेट्रो हो गया, दिल्ली मेट्रो हो गया, पूरी और समय पे पूरा करके दिखाया और अद्वितीय उदाहरण प्रस्तुत इन्होंने किया। अच्छे अच्छे शब्द जोड़ना ना। फिर आप दूसरा उदाहरण किसका ले लोगे? आप ट्रांसपेरेंसी का लोगे तो ट्रांसपेरेंसी के उदाहरण में आप किसका जोड़ दोगे? इसका जोड़ देना, अनिल बोर्डिया साहब का जोड़ देना कि राजस्थान में शिक्षा के क्षेत्र में जबरदस्त काम किया, लोक जुम्बिश की स्थापना इन्होंने की थी शायद, और उसके तहत इन्होंने महिला शिक्षा और दूसरे सभी प्रकार की शिक्षाओं में इन्होंने बेहतरीन काम किया। पारदर्शिता में ही आप किसका नाम जोड़ देना? अरुणा राय का नाम जोड़ देना कि ये आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन के लिए इन्होंने संघर्ष किया, उसको लागू करवाने में इन्होंने काफी संघर्ष किया और जिसकी वजह से क्या आया कि भाई पारदर्शिता आई है। अब किसी भी व्यक्ति को कोई सूचना चाहिए, सरकार किस तरीके से काम कर रही है, तो सूचना मिलती है। करुणा की यदि हम बात करेंगे तो करुणा में आप किसको लेकर के आ सकते हो? आ, मंजू राजपाल को लेकर के आ सकती हो कि भाई इन्होंने जो आदिवासी समाज है, आदिवासी समाज के लिए इन्होंने बहुत ज्यादा काम किया। आदिवासी समाज के लिए ही काम किसने किया? फकीर चंद ओरा ने भी किया। छत्तीसगढ़ और झारखंड वाले इलाकों में जो नक्सलवाड़ी वाला जो इलाका है वहां पे इन्होंने शानदार काम किया।
कन्नन गोपीनाथन ने केरल में के लिए में काम किया और यहाँ पे आप इनको उत्तरदायित्व या ज़िम्मेदारी की भावना कह सकते हो कि जब आपदा आई तो आपदा में इन्होंने बहुत शानदार काम किया। यही काम रमेश कुमार ने किया कर्नाटक में। जब बहुत ज़्यादा बाढ़ वगैरह आई तो इन्होंने बहुत शानदार तरीके से काम किया और इनका नाम भी यहाँ भी जोड़ दो, यहाँ भी जोड़ दो, जहाँ भी जोड़ना चाहो आप। तो इस प्रकार से इन सभी का नाम एक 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 में जोड़ देना, समानता में, निष्पक्षता में। जैसे जहाँ आदिवासियों के लिए काम हो रहा है, वहाँ समानता और निष्पक्षता कह देना कि वही सभी वर्गों के साथ में वो समान रूप से काम किया। उत्तरदायित्व या ज़िम्मेदारी की भावना सभी वर्गों के लिए मन में थी तो मंजू राजपाल ने काम किया। तो ये सारे के सारे उदाहरण आप लिख दोगे और ये औचित्य भी, जैसे ही आप उदाहरण लिखोगे तो आपका औचित्य स्पष्ट हो जाएगा कि हाँ भाई, ये व्यक्ति बिल्कुल सही कह रहा है, इस वजह से इनका नाम जोड़ा जाना चाहिए, ये एकदम वैलिड कारण है, वैलिड रीजन है। तो इस प्रकार की बातें हैं और ये है बा, बाकी तो आप टॉपिक नंबर छह पढ़ेंगे, सात पढ़ेंगे और टॉपिक नंबर चार हम पढ़ लेंगे। तो इन टॉपिकों को पढ़ने के बाद ये जो सारे के सारे गुण है ना, इन पे हम बाकायदा एक एक क्लास लेंगे, है ना, तो और ज़्यादा समझ में आएगी ये बात, क्योंकि स्पेशल ये टॉपिक है। करुणा की बात हम करेंगे तो करुणा को आप जोड़ सकते हो कि एक लोक सेवक का संवेदनशील होना कितना ज़रूरी है। आपको कोई बहुत पुराना उदाहरण लिखना हो ना तो आप सुभाष चंद्र बोस का उदाहरण लिख लेना, जब वो आईएएस अधिकारी थे और कोलकाता में जब वो काम कर रहे थे एज ए आईसीएस ऑफिसर, तो उन्होंने बहुत ही शानदार काम किया। प्रशासनिक तौर पर भी उनके काम बहुत शानदार थे और उसी को आधार बना के जब उन्होंने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की तो समानता और निष्पक्षता के आधार पर ही उन्होंने क्या किया, महिला रेजिमेंट की भी स्थापना की रानी लक्ष्मीबाई के नाम से। झांसी रेजिमेंट या लक्ष्मीबाई रेजिमेंट स्थापित की, जिसमें वो सहगल थी ना, लक्ष्मी सहगल क्या नाम की महिला थी, वो उसमें शामिल थी। उनका उदाहरण आप जो चाहो तो जोड़ सकते हो। एक और आईसीएस ऑफिसर थे जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया था, बाद में उन्होंने इस्तीफा दे दिया और आज़ादी के संघर्ष में कूद पड़े थे। उनका नाम था अर्जुन लाल सेठी, तो उनका नाम भी आप जोड़ सकते हो। तो कुछ और उदाहरण है जिनके आप ले सकते हो और बस हो गया। गांधी जी का कथन आपने लिख ही दिया, कह देना कि ये सारे के सारे गुण एक लोक सेवक में होने चाहिए, यदि ये गुण नहीं होंगे तो क्या क्या नुकसान हो सकता है वो बता देना। यदि किसी में सत्यनिष्ठा नहीं होगी तो <clears throat> बेईमानी का बोलबाला हो सकता है, काम अच्छे से नहीं होगा, जनता की भलाई के लिए काम नहीं होगा, सरकारी खजाने का दुरुपयोग हो सकता है, सरकारी पैसे का। ज़िम्मेदारी की भावना नहीं रहेगी तो किसी विशेष परिस्थितियों में वो निर्णय नहीं ले पाएगा और अपनी ज़िम्मेदारी समझ के कार्य नहीं करेगा। सिंपैथी की भावना नहीं रहेगी तो किसी विशेष वर्ग के लिए काम नहीं कर पाएगा वो।
ट्रांसपेरेंसी नहीं रहेगी तो रिश्वतखोरी बढ़ सकती है और निष्पक्ष नहीं रहेगा और भेदभाव रहेगा तो असंतोष की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। यदि वो अपने कर्मचारियों के साथ में भी फेयरनेस नहीं रहता है तो उनके कर्मचारियों में भी असंतोष की स्थिति उत्पन्न रहेगी और उनके कर्मचारी भी काम नहीं करेंगे। एक कोई भी लोक सेवक उतना ही बड़ा लोक सेवक है जितना कि उसके नीचे के जो उसके सहयोगी कर्मचारी है ना, वो सहयोगी कर्मचारी ही लोक सेवक को लोक सेवक बनाते हैं। एक लोक सेवक, सामान्य लोक सेवक को विशेष लोक सेवक कौन बनाएंगे? उसके साथ ही कर्मचारी, क्योंकि काम तो उन्हीं को करना है ना असलियत में, तो ग्राउंड लेवल पे जाकर के। तो, तो ये सब चीजें हैं, इन सब के उदाहरण आप जोड़ दो, लिख दो, और लास्ट में ये भी लिख देना कि विवा-, विवाद सभी के साथ जुड़ते हैं, जो भी कार्य करेगा हर किसी के साथ विवाद जोड़े जा सकते हैं, लेकिन कुछ व्यक्ति हैं जिनके कार्य निर्विवाद रूप से, निर्विवाद रूप से क्या करते हैं, उनकी सत्यनिष्ठा को स्थापित करते हैं, उनकी जिम्मेदारी को तय करते हैं, उनके उत्तरदायित्व को तय करते हैं और बताते हैं कि उन्होंने पूरी जिम्मेदारी, पूरे उत्तरदायित्व के साथ सौ परसेंट तरीके से काम किया। इतना बहुत है ना। कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो तो और पूछ लेना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, और जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कहता है, 2020 का है, 21 में एक ही प्रश्न है, हालांकि ये भी टॉपिक नंबर 1 से पूरी तरीके से जुड़ा हुआ नहीं है, लेकिन फिर भी ठीक है, हल्का सा जुड़ा हुआ है तो हमने बात कर ली। 2020, क्योंकि इसमें क्या आ गया, सिविल सर्वेंट आ गया ना, एथिकल वैल्यूज आ गई, एथिकल ट्रेट आ गई, तो इसलिए 2020 का क्वेश्चन है इंटरनेट, इंटरनेट पे आधारित है कि भाई इंटरनेट ने, इंटरनेट का संघर्ष और असली जीवन का संघर्ष कैसा है। भाई पुराने हमारे कुछ मूल्य बने हुए हैं, अब इंटरनेट फैल रहा है चारों तरफ, तेजी से विस्तार हो रहा है, जिसकी वजह से कुछ नए मूल्य पनपने लगे हैं। तो इन दोनों में क्या हो रहा है, विवाद की स्थिति हो रही है, संघर्ष की स्थिति पैदा हो रही है, और अलग-अलग लोग अलग-अलग मूल्यों के साथ खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इस परिस्थिति का पर एक अच्छा सा उत्तर लिखना है। मैं क्वेश्चन आपको पढ़ के बता देता हूं क्या कहता है हमारा question. The current internet expansion has instilled a different set of cultural values which are often in conflict with traditional values. कि सामायिक जो इंटरनेट विस्तारण हो रहा है तो इससे ये क्या हो रहा है, इसमें एक नए मूल्य विकसित हुए जो कि हमारे जो परंपरागत मूल्य रहे उनसे हमेशा संघर्ष की स्थिति में रह रहे हैं। तो इसकी विवेचना करनी है हमको, क्या करना है इसका, अ, ठीक है, विवेचना करनी है। तो चलिए विवेचना कर देते हैं कि किस प्रकार से संघर्ष में है, किस प्रकार से संघर्ष में नहीं है। 2020 का ये प्रश्न है। 2020 मतलब कोविड, लेट हुआ था एग्जाम उस साल, काफी लेट हुआ। चलिए तो 2020, 2020 में क्वेश्चन आया, और जो क्वेश्चन आया मैं फिर दोबारा से <laughs> वो कुछ नहीं, कोविड की कुछ याद आ गई तो थोड़ा। तो सामयिक इंटरनेट विस्तारण ने सांस्कृतिक समूह के एक भिन्न समूह को मनासी किया है। तो इंटरनेट विस्तार, इंटरनेट से नए मूल्य, पुराने मूल्य या परंपरागत मूल्य, परंपरागत मूल्य और दोनों में संघर्ष। ये पढ़ करके कुछ याद आ रहा है आपको? मतलब आपको तो क्यों आ रहा होगा, आपने अभी शायद पढ़ा, आपने अभी पढ़ा ही नहीं है। यदि आपने हीगल को पढ़ा होता तो आपको पता चलता कि थीसिस, एंटीथीसिस और फिर सिंथेसिस। अभी समझेंगे क्या कहते हैं हीगल हमारे, फ्रेडरिक विल्हेम हीगल शायद उनका पूरा नाम है ना। चलिए, हीगल भी किससे जुड़े हुए हैं आपके? पूर्णतावाद से जुड़े हुए हैं। टीलियोलॉजी में एक विचार आया था ना, पूर्णतावाद। चलिए, इंटरनेट आ गया है, तेजी से फैल भी रहा है, तो आप मेरे को बताओ कि इंटरनेट की वजह से कौन से नए मूल्य आ रहे हैं जो कि परंपरागत मूल्यों पर भारी पड़ रहे हैं। सबसे पहला आ रहा है व्यक्तिगत स्वतंत्रता। पहले भारतीय समाज में व्यक्तिगत स्वतंत्रता को इतनी मा-, इतनी, अ, मान्यता नहीं थी जितनी कि अब है, क्योंकि बड़े-बड़े परिवार होते थे, संयुक्त परिवार होते थे, तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता इतनी ज्यादा नहीं थी। लेकिन अब पर्सनल फ्रीडम बहुत ज्यादा होती जा रही है। ये नया विचार इंटरनेट की वजह से आ रहा है। तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता का विचार जो है वो आ रहा है। व्यक्तिगत स्वतंत्रता का विचार इसी से आ रहा है कि युवाओं में डबल इनकम नो किड्स की, अ, प्रवृत्ति बढ़ रही है कि भाई इनकम हम डबल चाहते हैं लेकिन किड्स नहीं चाहते। यानी कि दो लोग हैं, शादी करेंगे, वो क्या चाहते हैं कि हम दोनों ही कमाएंगे, इनकम हमारी ज्यादा रहेगी लेकिन हमें किड्स नहीं चाहिए, बच्चे नहीं चाहिए, जिम्मेदारी नहीं चाहिए। तो क्या हो गई व्यक्तिगत स्वतंत्रता, उनको क्या चाहिए, ज्यादा चाहिए। और क्या हो रहा है, नवीनता और परंपरा में क्या हो रहा है, टकराव। वैसे तो ये तो पूरा क्वेश्चन ही है, ये अलग से नहीं हो गया है ना, इसको तो ऐसे कोष्टक में ब्रैकेट में रख देते हैं अभी के लिए, है ना। इसके अलावा आप इसमें एक चीज और जोड़ दो, पाश्चात्यकरण, पाश्चात्य बनाम आधुनिकता।
कुछ लोग क्या समझते हैं ना कि आधुनिकता को ही वेस्टर्नाइजेशन समझ लेते हैं, तो दोनों में अंतर होता है। तो ये एक संघर्ष बहुत तेजी से फैल रहा है। इसके अलावा क्या फैल रहा है कि भाई स्वतंत्रता तो सबको चाहिए, जिम्मेदारी नहीं चाहिए। स्वतंत्रता सबको चाहिए लेकिन जिम्मेदारी कोई नहीं लेना चाहता। तो स्वतंत्रता बनाम जिम्मेदारी। और क्या है, एकीकरण बनाम अनामता। अनामता जानते हो? जैसे गांव है, गांव में सब हर, हर एक व्यक्ति हर एक को जानता है। शहरों में लोग पड़ोसी को भी नहीं जानते। और जब इंटरनेट फैलता जा रहा है तो लोग क्या होते जा रहे हैं, बहुत ज्यादा एकाकी होते जा रहे हैं। और जब बहुत ज्यादा एकाकी होते जा रहे हैं तो वो आसपास के लोगों से इतना परिचय ही नहीं रह रहा है उनका, उन, उनसे उतनी बातचीत ही नहीं हो पा रही है, जिससे अनामिता का खतरा उत्पन्न हो रहा है कि मेरे को कोई बाहर कोई जानता ही नहीं। एक बहुत ही प्रसिद्ध व्यंग्यकार है, उनका एक कथन है कि भाई घर कि भाई फेसबुक पे पांच हजार फ्रेंड है, घर में बोलचाल बंद है। फेसबुक पे तो पांच हजार फ्रेंड है लेकिन घर में बोलचाल बंद है। मोबाइल में तीन हजार कॉन्टैक्ट हैं लेकिन फोन करने वाले तीन लोग नहीं है। और उन्हीं व्यंग्यकार के शब्दों में कि पुराने जमाने में घड़ी किसी किसी के पास होती थी और समय सबके पास होता था। आजकल घड़ी सबके पास है, मतलब मोबाइल में तो घड़ी है ही ना, घड़ी का स्वरूप बदल गया, लेकिन टाइम किसी के पास नहीं है। और वो एक कथन जो सोशल मीडिया पर खूब चलता है कि सब भाग भी रहे हैं लेकिन कोई पहुंच भी कहीं नहीं रहा है। तो इन सब संघर्षों को लेकर के जो बातचीत है उसको ही हम देखेंगे। एक अजनबीकरण बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है, लोग एक दूसरे से अजनबी हो रहे हैं, वो मैंने आपको बात बताई थी। अब देखिए होता क्या है, चीजों को समझते हैं, कुछ बड़े व्यक्तियों को बीच में लेकर के आते हैं ताकि चीज अच्छे से समझ में आए। ये तो आप समझ ही गए हैं ना कि हम किसकी बात कर रहे हैं कि कुछ नए मूल्य विकसित हो रहे हैं, स्वतंत्रता बहुत ज्यादा विकसित हो रही है, जिम्मेदार नहीं बनना चाह रहे, व्यक्तिगत स्वतंत्रता को बहुत ज्यादा बढ़ावा बनना चाहता है, हर कोई वेस्टर्नाइजेशन को अपनाना चाह रहा है। वो कह रहा है मैं मॉडर्न हूं, लेकिन क्या वास्तव में वो मॉडर्न है? आधुनिकीकरण वास्तव में है क्या? तो ये सारी की सारी बातें एक बड़े व्यक्ति को हम लेकर के आएंगे और उनका नाम क्या है? मिशेल फुको, फ्रांसीसी इतिहासकार कह लो, दार्शनिक कह लो, मिशेल फुको।
फ्रांस के दार्शनिक रहे, इन्होंने एक अवधारणा दी, एक थ्योरी दी, और वो थ्योरी इन्होंने क्या दी? नॉलेज की, यानी कि ज्ञान की अवधारणा। हम इसको अवधारणा जबरदस्ती मैं ही कह रहा हूं, इन्होंने एक नॉलेज पे एक बात कही है ना मॉडर्न संदर्भों में। क्या बात उन्होंने कही? इन्होंने कहा कि भाई ठीक है, वर्तमान समय में इंटरनेट फैल रहा है, तेजी से इंटरनेट का क्या हो रहा है, विकास हो रहा है, बढ़ रहा है, चारों तरफ फैलता जा रहा है, ज्ञान फैल रहा है। और जब ज्ञान फैलता है ना, तो ये ज्ञान क्या करता है, जो शक्ति की जो संरचना होती है उनको प्रभावित करता है। शक्ति की जो संरचना होती है उनको प्रभावित करता है। शक्ति की संरचना क्या है? वर्तमान समय में जो राजनीति प्रमुख रूप से शक्ति का स्रोत है, और उस राजनीति को प्रभावित करेगा। और कैसे प्रभावित करेगा? शक्ति के स्रोत को सांस्कृतिक तौर पर प्रभावित करेगा। उदाहरण देखो, एक समय पे पर्चे छपते थे, इलेक्शन होते थे, <coughs> घर घर जाकर के पर्चे बांट के आते थे। आजकल इलेक्शन का स्वरूप ही बदल गया। आजकल इलेक्शन उस तरीके से लड़े ही नहीं जा रहे जैसे पहले लड़ते थे। आजकल इलेक्शन भी इंटरनेट पर ही लड़े जा रहे हैं, सोशल मीडिया पर ही लड़े जा रहे हैं। ज्यादातर पार्टियों ने अपनी क्या बना रखी है, एक आईटी टीम बना रखी है, और उस टीम का काम है कि किसी दूसरा जो नेता है, विपक्षी पार्टी का जो नेता है, उसके कही गई बातों का मजाक उड़ाना और अपने नेता द्वारा कही गई बातों को महान साबित करना। सोशल मीडिया पे फॉलोअर खरीदे जाते हैं, बेचे जाते हैं, व्यूज भी खरीदे बेचे जाते हैं। चूंकि सोशल मीडिया पे एआई है तो आपको तो एक विशेष प्रकार की चीजें ही दिखाई जाती हैं, तो प्रभावित किया जा रहा है। तो मिशेल फुको ये कहते हैं कि इंटरनेट के प्रसार ने शक्ति की संरचनाओं को प्रभावित किया है, नॉलेज ने, और इसकी वजह से जो शक्ति की संरचना है उन पर सांस्कृतिक प्रभाव पड़ता है। और इसका सबसे उदाहरण क्या है? चुनावों का स्वरूप बदलना। चाहे अमेरिका के चुनाव हो, अभी वहां पे ट्रंप और कमला हैरिस के बीच जो चुनाव हुआ, रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक्स के बीच में, चाहे कहीं पे भी हो, वहां हम क्या कहते हैं कि भाई सोशल मीडिया बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, इंटरनेट एक बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। ये कौन कह रहा है? हमारा मिशेल फुको ये बात कह रहे हैं। अब हम किसी और दूसरे व्यक्ति की बात देख रहे हैं और मैकलुहान की बात हम देख ले लेते हैं। मैकलुहान ये कनाडा के व्यक्ति हैं, कनाडाई मूल के व्यक्ति हैं, कनाडा के ही व्यक्ति हैं। कनाडा में ये पत्रकार वगैरह और मीडिया से जुड़े हुए व्यक्ति रहे हैं। इन्होंने एक विचार दिया और जो विचार था उसका ग्लोबल विलेज, ग्लोबल विलेज की अवधारणा से तो सब परिचित ही होंगे। वैश्विक गाँव, वैश्विक गाँव का मतलब क्या है कि सारी दुनिया इंटरनेट ने एक गाँव बना दिया। इंटरनेट पर सब लोग सबको जानते हैं। आज की डेट में इजराइल के बारे में, यूक्रेन के बारे में, लेबनान के बारे में, हिजबुल्लाह के बारे में, पेजर के बारे में, हर चीज को तो पता तो है, ठीक है, <coughs> कि तकनीकी प्रगति हो रही है, मीडिया में तकनीकी प्रगति हो रही है, संचार के क्षेत्र में बहुत ज्यादा प्रगति हो रही है और ये दुनिया को ये कर रहे हैं। संस्कृतियों का फैलाव हो रहा है, इसकी तरफ से लोग एक दूसरे की संस्कृतियों को बहुत ज्यादा तेजी से अपना रहे हैं, लेकिन इसकी वजह से अपनी पुरानी संस्कृति को भी भूलते जा रहे हैं। ये किसने बात कही? ये मैकलुहान ने बात कही। जैसे आपको जान के बड़ा आश्चर्य होगा कि करवा चौथ एक समय पे भारत में बहुत सीमित क्षेत्रों में मनाया जाता था, लेकिन इंटरनेट के प्रसार ने, बॉलीवुड के प्रसार ने और इंटरनेट के प्रसार ने, जब से स्टेटस वगैरह ये की अवधारणा आई, तब से करवा चौथ को एक बहुत बड़ा त्योहार बना दिया। और भी कई सारी, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि संस्कृति का हिस्सा नहीं थी। जैसे दही हांडी वाला हिस्सा है जो महाराष्ट्र में प्रमुख रूप से होता था, जो मटकी फोड़ते हैं। आजकल भारत के लगभग बहुत सारे क्षेत्रों में उसका प्रसार हो गया। गरबा जो है, गरबा का बहुत ज्यादा प्रसार हो गया। किसी जमाने में किसी एक राज्य विशेष में ही था, किसी क्षेत्र विशेष में ही था। इसमें भूमिका किसकी है? इंटरनेट की भूमिका बहुत बड़ी है, सोशल मीडिया की भूमिका बहुत बड़ी है। इसका जो एक नुकसान वो है कि लोग क्या करते हैं कि अपने जो पुराने जो पारंपरिक रीति रिवाज जो चल रहे होते हैं ना, उनको फिर वो उतनी वैल्यू मान्यता नहीं देते। जैसे भारत में जब हम वोकेशनल एजुकेशन की बात करते हैं ना, तो भारत में ऐसे कई सारे ऐसे काम हैं जो कि पहले हाथों से किए जाते थे। आजकल मॉडर्नाइजेशन इंटरनेट के जमाने में बहुत सारे ऐसे काम हैं जो लोगों ने छोड़ दिए, सीखना छोड़ दिया, और जिससे रोजगार के अवसर भी कम हो गए। तो <clears throat> ये सारी बातें हैं। अब इसमें जो तकनीकी की दुनिया के जो बड़े जो दो, एक दो तीन लोग हैं, उनका उदाहरण और जोड़ दो आप, तो आप जोड़ दो स्टीव जॉब्स का। स्टीव जॉब्स, स्टीव जॉब और आ, क्या नाम है ये फेसबुक वाले का, जुकरबर्ग, मार्क जुकरबर्ग। कि जो स्टीव जॉब्स और मार्क जुकरबर्ग है, ये साफ-साफ इस बात को स्वीकार कर चुके हैं, अपने कई इंटरव्यू में ये बात कहते हैं कि हाँ भाई, इंटरनेट के विस्तार ने सांस्कृतिक मूल्यों के टकराव की स्थिति पैदा की है। सांस्कृतिक मूल्यों में टकराव की स्थिति उत्पन्न की है। ये दोनों ये मानते हैं कि भाई क्या हो रहा है, सांस्कृतिक मूल्यों में टकराव की जो स्थिति है वो पैदा हो रही है।
और यदि किसी का नाम भी और जोड़ना चाहें तो एक और सिद्धांत है जिसको कहते हैं टेक्नोलॉजिकल डोमिनेशन, यहां मैं जोड़ देता हूं tech, T E C H, technological dominance, technological dominance. Herbert Marcuse, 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 इसकी स्पेलिंग कैसे पता नहीं यार, गलत लिख जाएगी, मार्क्यूज ऐसे लिख लो आप तो। तो मार्क्यूज है, ये डिजिटल डोमिनेंस की बात की कि भाई सांस्कृतिक परिवर्तन हो रहे हैं, इनका साफ बात कहना है। तकनीकी अब क्या कर रही है, डोमिनेट लेवल पे आ गई है, जिसकी वजह से हो रहे हैं। और जो परंपरागत मूल्य थे, जैसे सामूहिकता का मूल्य था, स्थिरता का एक मूल्य था, एक कौन सा मूल्य था, स्थिरता का जो मूल्य था, वो अब क्या कर रहे हैं, अब उतने प्रभावी नहीं रहे हैं, वो कमजोर हो रहे हैं। और जो नए मूल्य हैं, जो कि डायनामिकता का एक मूल्य है, गतिशीलता का जो मूल्य है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता का जो मूल्य है, निजता का जो मूल्य है, ठीक है, स्वतंत्रता का जो मूल्य है, जिम्मेदारियों से दूर जाने का जो मूल्य है, और इसके अलावा अजनबीकरण जो है, ये सारी की सारी चीजें क्या हो रही हैं, तेजी से बढ़ रही हैं। तकनीकी आपके जीवन को सरल बना रही है, सबको पता है तकनीकी से जीवन बहुत ज्यादा सरल होता जा रहा है, आसान होता जा रहा है। लेकिन ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि इंटरनेट जो है वो उपभोक्तावादी संस्कृति को बढ़ावा दे रहा है। बस हर चीज चाहिए, आईफोन चाहिए और टेक्नोलॉजी चाहिए, एआई चाहिए, चैटबॉट चाहिए, एलेक्सा चाहिए, सीरी चाहिए, है ना। और मेरे को तो बहुत से विद्यार्थी मैंने देखे हैं कि वो चाहिए, क्या नाम है उसका, चैट जीपीटी चाहिए। बहुत महंगा है उसका सब्सक्रिप्शन, मेरे ख्याल से डेढ़ दो हजार रुपये महीने का सब्सक्रिप्शन है उसका। बच्चे ले लेते हैं माँ बाप से जिद करके, पढ़ते कितने हैं वो भी तो एक दिक्कत की बात है ना। उसका उपयोग कितना कर रहे हैं आप, ले तो हर चीज को रहे हैं, लेकिन क्या उसका उतना उपयोग भी कर रहे हो? तो चैट जीपीटी से, अब एलेक्सा से लोग बातें कर करके खुश हो लेते हैं, दोस्तों की जरूरत ही नहीं है, कई सारे लोग तो ऐसे भी हैं। तो यह है, अब इन सबको आपने अच्छे से समझा है। मैं अब इसमें और किसको जोड़ देता हूं, आपको हीगल को और जोड़ करके और समझा देता हूं इस प्रश्न को, फिर आपको बता देता हूं, ठीक है। तो एक सेकंड दीजिएगा मेरे को, सॉरी, माफी चाहूंगा डिस्टरबेंस के लिए, कोई नहीं। तो मैं आपको एक हीगल के उदाहरण से समझा देता हूं, थोड़ा आपके अच्छे से समझ में आ जाएगा।
देखो हीगल का विचार तो दार्शनिक विचार है, हम इसमें जोड़ रहे हैं। कैसे? देखिए हीगल का विचार क्या है, हीगल ये कहता है कि भाई एक होती है थीसिस। थीसिस का मतलब क्या है? वर्तमान विचार। इसके विरोध में एक विचार आता है जो नवीनता का गुण लिए हुए होता है, उसको हम कहते हैं एंटीथीसिस। इन दोनों विचारों में एक संघर्ष चलता है। इन दोनों विचारों में क्या होगा? एक संघर्ष चलेगा। संघर्ष चलेगा। संघर्ष में जब तक थीसिस हावी है तब तक कुछ नहीं होगा, लेकिन जैसे ही थीसिस कमजोर होगा और एंटीथीसिस मजबूत होगा तो क्या होगा? एंटीथीसिस थीसिस के कुछ गुणों को अपना करके प्रभावी इसमें एंटीथीसिस रहेगा और एक नया विचार बना देंगे, उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे सिंथेसिस। दोनों विचारों का समन्वय। समझ में आया? अब ये जो सिंथेसिस है ना, अब ये किसका रूप ले लेगा दोबारा से? थीसिस का, क्योंकि अब ये विचार चलने लग गया तो ये वर्तमान विचार हो जाएगा। जब जैसे इसके विरोध में कोई नया विचार आएगा वो एंटीथीसिस बन जाएगा, ये थीसिस बन जाएगा दोबारा से, और ये संसार का क्रम ऐसे ही चलता रहता है। ये बात किसने कही? हीगल ने कही कि दुनिया ऐसे ही चल रही है बहुत लंबे समय से। क्लियर है? अब हमारा जो अब उदाहरण देख लो, इंटरनेट से देख लो, इंटरनेट से पहले की दुनिया देख लो, वर्तमान दुनिया देख लो। इंटरनेट से पहले सभी प्रकार के कितने सारे मूल्य थे जो कि चल रहे थे, और क्या थे वो समाज में विद्वान थे, समाज में चल रहे थे, अच्छे से चल रहे थे। जैसे एंटीथीसिस को यदि हम इंटरनेट की दुनिया में कहें तो क्या कह लो उसको? डिजिटल विचार कह लो। ये मिटा दूं क्या मैं? जैसे हम एंटीथीसिस जो है, एंटीथीसिस, एंटीथीसिस को हम क्या कह देते हैं? डिजिटल विचार, डिजिटल विचार।
जो हमारा थीसिस है उसको हम क्या कहेंगे? परंपरागत विचार। क्या कहेंगे? परंपरागत विचार। अब थीसिस और एंटीथीसिस इन दोनों में टकराव हो रहा है कि भाई डिजिटल दुनिया एक अलग आ गई, परंपरागत दुनिया एक अलग आ गई। अब इन दोनों में बहुत तगड़ा संघर्ष चल रहा है। इसी संघर्ष में कहते हैं कि बच्चे मोबाइल पे हो रहे हैं, मोबाइल में खोते जा रहे हैं, मोबाइल ने सबको कटाव कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, और जाने क्या क्या कह रहे हैं। पर अब क्या होगा ना, धीरे धीरे क्या होने लग गया है कि जो परंपरागत विचार और डिजिटल विचार है ना, इनका मिश्रण होने लग गया है। ये आपस में इन्होंने समन्वय कर लिया है और समन्वय करके इन्होंने सिंथेसिस अपना लिया। अब क्या सिंथेसिस हो गया, उदाहरण कैसे देंगे सिंथेसिस का? अब जैसे कि हमने क्या कर दिया, जो डिजिटल आइडिया आए, अब जो हम लोग प्राचीन शिक्षा प्रणाली चल रही थी, अब क्या आ गया कि टेक्नोलॉजी आ गई, तो हमने क्या कर दिया, शिक्षा में शिक्षा में तकनीकी को अपना लिया। यानी कि जैसे ही हम इन विचारों को सार्थक रूप में काम में ले रहे हैं और पूरा समाज स्वीकार कर रहा है, जैसे जैसे ही हमने शिक्षा में तकनीकी को लिया, पूरे समाज ने स्वीकार कर लिया कि हाँ हाँ अच्छी बात है, अच्छी बात है, तो इसमें क्या हो गया, अब ये सिंथेसिस हो गया। अब ये विचार बहुत कॉमन हो जाएगा कि इस एजुकेशन में तो टेक्नोलॉजी होती है, क्या है, कुछ भी नहीं आता तो पूछो ना चैट जीपीटी से, क्या टेंशन है, no problem at all, Google से पूछो। तो ये सिंथेसिस हो गया। और क्या सिंथेसिस हो गया, अब आप देखते होंगे जैसे शादी होने लग गई और भी कुछ प्रोग्राम होने लग गए, इनमें तकनीकी का कितना ज्यादा रोल होने लग गया। जैसे ड्रोन कैमरे आ गए, वीडियोग्राफी हो रही है, ड्रोन से हो रही है, तो और भी कई सारे तरीके, और भी कई सारी टेक्नोलॉजी आने लग गई, सजावट के लिए खूब सारी टेक्नोलॉजी आने लग गई, थ्री डी प्रिंटिंग आ गई और थ्री डी प्रिंटिंग की मदद से कई सारे नवाचार किए जा रहे हैं। तो हमने शिक्षा में तकनीकी को अपना लिया, अपने जो परंपरागत जो मूल्य जो चल रहे थे, जैसे शादी विवाह वगैरह चल रहे, उनमें अपना लिया। हमने परिवारों को, जैसे एलेक्सा को परिवार का हिस्सा ही बना लिया बहुत से लोगों ने। अब हमने क्या कर लिया, जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स की जो दुनिया है उसको अपना लिया। स्मार्ट जो वस्तुएँ आती हैं ना, जो कि ब्लूटूथ से जुड़ जाती हैं और ऑटोमेटिक बंद हो जाती हैं, चालू हो जाती हैं, तो उससे हम जुड़ गए। तो एजुकेशन में आ गया। इसके अलावा अब क्या हो गया, अब हम परिवार के दुनिया थे, पहले चिट्ठी अपनाते थे, आजकल वीडियो कॉल कर रहे हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंस हो रही है, वेबिनार हो रहे हैं। अब लोग क्या कर रहे हैं, अभिव्यक्ति के साथ साथ अपनी जो पहले जो अभिव्यक्ति करने के मौके नहीं मिल रहे थे, अब खुद को अभिव्यक्ति भी कर रहे हैं। अब आप देखोगे जो ओटीटी प्लेटफॉर्म है उनमें स्थानीय भाषा में कितना ज्यादा मैटर बढ़ता जा रहा है।
इससे जो नेटिव लैंग्वेज है उनको भी पहचान मिल रही है। जो स्थानीय भाषाएं है ना उनको बहुत इंपॉर्टेंट है। ओटीटी प्लेटफॉर्म पर कई सारी वेब सीरीज आती है जो स्थानीय भाषाओं में होती है, स्थानीय भाषाओं में वेब सीरीज फिल्में आने लग गई। तो ये पूरा का पूरा आप लिख सकते हो कि भाई परंपरागत मूल्यों और नए मूल्यों में जो है वो टकराव हो रहा है, और इस टकराव की वजह से क्या हो रहा है, एक नए विचार जो है वो कुछ नए विचार जो है हमारे पैदा हो रहे हैं और हम उन नए विचारों को अपना भी रहे हैं। उनमें से कुछ विचार ये है, कोई इसमें कोई भी आपको परेशानी हो, दिक्कत हो, कुछ भी बात मेरे द्वारा कही जाए और वो समझ में नहीं आए तो आप क्या कर सकते हो, पूछ लीजिए प्लीज, रिक्वेस्ट करके। कमेंट सेक्शन खुला है ना, पूछने में क्या ही जाता है। यदि आप पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं तो सवाल पूछना बहुत जरूरी है। तो मेरे हिसाब से तो मेरे हिसाब से ये प्रश्न इतना ही है। इसमें ये सारी चीजें लिख दोगे तो खूब सारा हो जाएगा, इतनी सारी अवधारणाएं लिख दोगे, कई सारे मूल्य लिख दोगे, नए मूल्यों से टकराव हो जाएगा और दोनों मूल्यों को मिला करके कुछ नए मूल्य मिल रहे हैं उसको कर दोगे तो आप कहोगे कि हाँ बिल्कुल आम आदमी कुछ नए मूल्यों को अपना रहा है। एक प्रश्न और है, और एक्चुअली क्या है कि अभी तक मेरी समझ में ये बात नहीं आई कि वीडियो कितनी लंबी बनानी होती है एक। आप में से किसी का कोई कमेंट ही नहीं आया अभी तक तो मुझे भी नहीं पता। कोई नहीं, चलो एक क्वेश्चन और मैं चाहता हूं कि उस पर और चर्चा कर लेते हैं। 2020 का ही है शायद वो भी, हाँ 2020 का ही है और एजुकेशन से रिलेटेड है, New Education Policy से रिलेटेड, तो हम इसको देख लेते हैं। क्या है क्वेश्चन, क्या कहता है? Education is not an injection. बिल्कुल सही बात है, एजुकेशन कोई इंजेक्शन थोड़ी है कि किसी में भी इंजेक्शन डाला और काम हो गया। It is an effective and perceive pervasive tool for all round development की बिल्कुल सही बात है, ये व्यक्ति का और समाज का समग्र विकास करने का एक उपकरण है। तो इसके संदर्भ में, इस कथन के संदर्भ में New Education Policy को देखना है, NEP को देखना है, New Education Policy नेशनल राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को देखना है। तो 2020 में ही आई थी ये, 2020 में ही प्रश्न आ गया। तो क्या आ गया, शिक्षा एक निषेधाज्ञा नहीं है। तो सबसे पहले देखेंगे कि निषेधाज्ञा क्या होता है, निषेधाज्ञा, इंजेक्शन क्या होता है वो हम देख लेंगे, है ना। हल्का सा एक लाइन में डाल देंगे, कुछ ज्यादा नहीं लिखेंगे। ये व्यक्ति का समग्र विकास और सामाजिक बदलाव, यहां लिख देंगे हम समग्र विकास सामाजिक बदलाव, समग्र विकास सामाजिक बदलाव। और प्रभावी साधन है नई शिक्षा नीति 2020 का परीक्षण, NEP 2020। यहीं पे शिक्षा भी जोड़ दो, यहाँ पे शिक्षा भी हम बता देंगे क्या होती है। ये प्रश्न मेरे हिसाब से बहुत आसान है और अब ये मेरे हिसाब से रिपीट होगा भी नहीं, रिपीट तो वैसे भी खैर नहीं होते। हाँ, उससे मिलते जुलते विचार रिपीट हो जाते हैं, उससे मिलते जुलते जरूर आ जाते हैं, और दूसरा हमारी समझ में भी आ जाता है कि किस प्रकार के लगभग प्रश्न आते हैं। तो इंजेक्शन नहीं है, निषेधाज्ञा का मतलब है मना करना। तो शिक्षा किसी काम को मना करने के लिए नहीं कहती, शिक्षा ये नहीं कहती कि मना करो। शिक्षा क्या है? सा विद्या या विमुक्ते, सा विद्या या विमुक्ते, विद्या वही है जो हमें सभी प्रकार के बंधनों से मुक्त करती है। गांधी जी कहते हैं व्यक्ति की अंतर्निहित क्षमताओं का पूर्ण विकास करना ही शिक्षा है। शिक्षा जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है, एक दिन में नहीं रुकेगी। तो ये सारी की सारी बातें हम किसमें डाल सकते हैं? शिक्षा की शुरुआत में डाल दें, भूमिका में लिख दें, और हम ये लिख दें कि भाई शिक्षा एक निषेधाज्ञा नहीं है। और इंजेक्शन जो शब्द होता है ना, वो कोई आदेश या कोई निर्देश जो किसी कार्य को करना करने की सलाह देता है, उसी को ही हम निषेधाज्ञा कहते हैं। और निषेधाज्ञा का मतलब है किसी गतिविधि को रोकना। तो शिक्षा किसी गतिविधि को रोकने का एक उपकरण नहीं है। शिक्षा ये नहीं कहती कि किसी भी एक गतिविधि को रोकना है, क्योंकि शिक्षा के उद्देश्य केवल ये नहीं है कि ज्ञान देना। शिक्षा से हम ओवरऑल डेवलपमेंट चाहते हैं, समग्र विकास, व्यक्ति की अंतर्निहित समग्र शक्तियों का विकास हम चाहते हैं। हम व्यक्ति को सामाजिक तौर पर भी मजबूत चाहते हैं, बालक को मानसिक रूप से भी चाहते हैं, सामाजिक तौर पर भी चाहते हैं, और ज्ञान के क्षेत्र में तो चाहते ही चाहते हैं। तो ये सब लिख देंगे। ये सब लिखने के बाद में हम NEP के कुछ महत्वपूर्ण चीजें लिख देंगे जो कि समग्र विकास के काम में आती हैं। तो कुछ चीजें हैं मैं लिख देता हूं। पहली चीज है F L N. F L N क्या है? फाउंडेशनल लिटरेसी एंड न्यूमरेसी, बुनियादी साक्षरता एवं, अ, अंकगणितीय कौशल। बुनियादी साक्षरता एवं अंकगणितीय कौशल, फंडामेंटल फाउंडेशनल, तो बुनियादी हो गई, अ, फाउंडेशनल लिटरेसी यानी कि साक्षरता हो गई, न्यूमेरेसी यानी कि, अ, अंकगणितीय ज्ञान हो गया। प्रत्येक व्यक्ति में हम ये चाहते हैं कि जब वो 9 वर्ष तक हो तो वो क्या करना सब सम, सम, सीख जाए, अर्थ सहित पढ़ना।
अर्थ सहित पढ़ना, तो पढ़ना तो सब जानते हैं, लेकिन अर्थ को समझते हुए पढ़ना और जोड़ बाकी गुणा भाग, जोड़ बाकी गुणा भाग, ये उसको आ जाए, बेसिक बुनियादी जो गणितीय क्षमता है वो उसको आ जाए, तो ये क्या है, एफ एल एन है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये निपुण भारत मिशन एफ एल एन के एनईपी के तहत चल रहा है और उसमें ये हम चाहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति में एनईपी निपुण भारत मिशन के तहत उसमें ये बुनियादी कौशल हो। दूसरा जो New Education Policy है उसमें जैसे मैंने अभी जिक्र किया था आपको दलाई लामा साहब के जिक्र के समय, डेनियल गोलमैन के जिक्र के साथ, कि हम सील एजुकेशन को बढ़ावा दे रहे हैं, सी लर्निंग को। सी लर्निंग क्या है? Social, emotional and ethical learning. इसको भी हम क्या दे रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं। यानी कि New Education Policy में हम कह रहे हैं कि हम व्यक्ति को केवल सामाजिक रूप से मजबूत नहीं करना चाह रहे, हम भावनात्मक रूप से भी मजबूत करना चाहते हैं, हम नैतिक रूप से भी उसको मजबूत करना चाहते हैं। इसी में करुणा है कि व्यक्ति में कंपैशन के गुणों का विकास करना चाहते हैं, सिंपैथी का, एम्पैथी का विकास हम करना चाहते हैं। सुबीर पटेल नाम के एक व्यक्ति हैं भारत में और आईटी के क्षेत्र में, उन्होंने क्या हॉटमेल बनाई थी और उसको बेचा था, तो शायद स्टीव जॉब्स को ही बेचा था, है ना, स्टीव जॉब्स को बेचा कि वो एक और व्यक्ति है उसको बेचा, किसी को बेचा था ना, बड़े व्यक्ति को ही। तो उन्होंने, तो वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि भाई आज के समय में बच्चों में जो सबसे इंपॉर्टेंट गुण होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, क्रिटिकल थिंकिंग एंड क्रिएटिविटी। तो हमने इसको एनईपी में जोड़ा है, इसमें क्रिटिकल थिंकिंग एंड क्रिएटिविटी, ये एनईपी के इंपॉर्टेंट आयाम है, महत्वपूर्ण बिंदु हैं, ये सब एनईपी के डॉक्यूमेंट में आए हुए हैं, वहीं से लिए हुए हैं, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीजें। तो क्रिटिकल थिंकिंग एंड क्रिएटिविटी है। क्रिटिकल थिंकिंग क्या है कि किसी विशेष परिस्थितियों में किस तरीके से आप रिएक्ट करोगे, क्या फैसला लोगे, है ना, और <clears throat> तो रीजनिंग पावर जिसको हम कहते हैं, तो वो क्रिटिकल थिंकिंग है। और क्रिएटिविटी तो आप चाहते हो कि रच-, रचनात्मकता है, कि समस्याओं का हल ढूंढ सके, उनका मूल्यांकन कर सके, नए विचार लेकर के आ सके, तो ये हो गया। इसके अलावा और क्या है इंपॉर्टेंट इसमें, experience based learning, experiential and experience based learning या experiential and activity based learning, ऐसे कहो तो experiential, experiential and activity based learning.
कि हम बच्चों को अनुभव के आधार पर एजुकेशन देना चाहते हैं, खुद करके सीखें। एक चाइना, पता नहीं एक कहावत है, चाइनीज प्रोवर्ब है या कौन सी प्रोवर्ब है कि मैं देखूँगा थोड़ा सीखूँगा, मैं सुनूँगा ज्यादा सीखूँगा, और यदि मैं शामिल होऊँगा तो सब कुछ सीखूँगा। यानी कि जब व्यक्ति खुद हाथों से करता है ना तो बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से सीखता है। तो यही एक्सपीरियंशियल और एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग है कि गतिविधियों के आधार पर सीखे, करके सीखे। और क्या है इसमें? बहुभाषा, मल्टी लैंग्वेज, बहुभाषा और मातृभाषा, बहुभाषा और मातृ मातृभाषा को बढ़ावा। कि हम चाहते हैं कि पांचवी तक बच्चे को एक से पांच तक एजुकेशन किसमें दें? मदर टंग में दें, मातृभाषा। और साथ ही हम ये भी कोशिश करें कि वो दो से तीन से ज्यादा भाषाएँ पढ़ सके, वो जितनी भाषाएँ पढ़ना चाहता है वो उतनी पढ़े। जैसे अभी तक हमारे यहाँ तीन भाषाएँ पढ़ सकते हैं, जैसे एक फर्स्ट लैंग्वेज होगी हिंदी या अंग्रेजी, या आपकी गुजराती हो गई या मराठी हो गई, फिर सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश हो जाती है, फिर थर्ड लैंग्वेज कोई लेता है व्यक्ति। तो अक्सर करके अब तो दो ही लैंग्वेज रह गई। अब क्या करें कि जितनी भाषाएँ पढ़ना चाहते हैं वो पढ़े। इसके अलावा और हम क्या चाहते हैं कि भाई दक्षता आधारित मूल्यांकन हम करेंगे बच्चों का, केवल कॉपी के आधार पे आकलन नहीं करेंगे कि भाई परसेंटेज बन गई ठीक है आंसर लिख दिए हम चेक कर लेंगे इतनी परसेंटेज है, नहीं। हम New Education Policy में बच्चों का जो असेसमेंट जो करेंगे, एवेल्युएशन जो करेंगे, हम क्या करेंगे, दक्षता आधारित करेंगे। दक्षता आधारित मूल्यांकन, competency based assessment and evaluation. तो बच्चों की वास्तविक क्षमता हम देखेंगे, बच्चों में क्या कौशल डेवलप हुए, कितनी दक्षता उसमें आई है, उसको हम देखेंगे और उसके आधार पर ही हम उसको उसका असेसमेंट करेंगे। <coughs> सॉरी, या उसका हम क्या करेंगे, मूल्यांकन करेंगे। ठीक है। नेक्स्ट चीज हम क्या देखेंगे, हम उसका हम उसका समग्र विकास करेंगे, holistic development. इसके लिए एक प्रोग्राम चल रहा है जिसका नाम है निष्ठा। निष्ठा नाम से एक प्रोग्राम चल रहा है, N I S H T H A.
National initiative for holistic development of teachers and ऐसे करके उसका कुछ नाम है, ठीक है। तो यह है, तो होलिस्टिक, तो हम उसका क्या करना चाहते हैं, होलिस्टिक डेवलपमेंट हम करेंगे, समग्र विकास। इसके अलावा और हम क्या करेंगे, मल्टी डिसिप्लिनरी कर रहे हैं हम। हम क्या कर रहे हैं, बहुआयामी शिक्षा कर रहे हैं, मल्टी डिसिप्लिनरी, समग्र और बहुआयामी शिक्षा। बहुआयामी शिक्षा का मतलब है कि अब तक क्या था कि साइंस पढ़ने वाला व्यक्ति केवल साइंस ही पढ़ेगा, दूसरी भाषा पढ़ नहीं सकता था। जैसे मैं पीसीएम लेकर के पढ़ रहे हो आप, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, तो वही पढ़ोगे आप, उसके साथ में हिंदी नहीं पढ़ सकते, आप उसके साथ में म्यूजिक नहीं पढ़ सकते, आप उसके साथ में ड्राइंग नहीं ले सकते थे। अब ये हो गया कि आप डॉक्टरी की पढ़ाई भी कर रहे हो, साथ साथ आप म्यूजिक की पढ़ाई भी कर रहे हो। आप बीएससी कर रहे हो, बीएससी में आपके एक सब्जेक्ट क्या है, आपने ड्राइंग भी ले रखा है, पेंटिंग भी ले रखा है। तो इस प्रकार की जो है हम क्या करेंगे, समग्र और बहुआयामी शिक्षा हम करेंगे, मल्टी डिसिप्लिनरी। यानी कि ऐसा नहीं है कि आर्ट का बच्चा आर्ट में ही रहेगा, नहीं, आर्ट का बच्चा चाहे तो एक साइंस की सब्जेक्ट भी चूज कर सकता है। तो इसके अलावा और हम किसकी बात करेंगे, समावेशी शिक्षा की बात हम करेंगे। दिख रहा है ना, हाँ ठीक है, समावेशी शिक्षा, इंक्लूसिव एजुकेशन। जैसे समावेशी विकास की बात हो रही है, वैसे ही समावेशी शिक्षा की भी बात है कि जो हमारे दिव्यांग बच्चे, जो हमारे सी डब्ल्यू एस एन जो बच्चे हैं दिव्यांग, उनको भी शामिल करें। किसी भी प्रकार की कोई भी परिस्थिति से कोई भी बच्चा हो, सभी एक प्रकार की एजुकेशन प्राप्त करें, समावेशी शिक्षा है। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे लगती है, सबसे अच्छी बात वो इसमें है, वो है skill development and vocational training, व्यावसायिक प्रशिक्षण, व्यावसायिक शिक्षा कह लो, व्यावसायिक शिक्षा। जो भोपाल है हमारा, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल, वहां पे एक संस्था है, उस संस्था का नाम है P S S C I V E. जो आर ई आई होते हैं ना, R E I regional education institute, जो कि किससे जुड़े हुए होते हैं, एन सी ई आर टी से। इसी में एक पैसिव एक संस्था है, पंडित सुंदर लाल, पंडित सुंदर शर्मा, ठीक है, काउंसिल है ये किसकी, वोकेशनल एजुकेशन के लिए, व्यावसायिक शिक्षा के लिए भोपाल। और किस्मत से मुझे वहां कार्य करने का मौका मिला, मतलब मैंने वहां काम किया, उनके साथ काम किया एजुकेशन के फील्ड में, NEP को लागू करने में। मैं NEP से जुड़ा हुआ हूं। तो वो व्यावसायिक शिक्षा पे काम कर रहे हैं, वो संस्थान एनईपी को, एनईपी के हिसाब से व्यावसायिक शिक्षा को पूरे देश में लागू करने का काम ये पैसिव संस्थान के माध्यम से किया जा रहा है। हालाँकि राज्यों को ज़िम्मेदारी सौंपी गई है, समवर्ती शिक्षा का विषय है, समवर्ती सूची का, लेकिन ये महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है इसमें, क्योंकि ये इसी के लिए बना हुआ है, वोकेशनल एजुकेशन के लिए ही बना हुआ है। कौशल विकास की बात की गई है और वोकेशनल एजुकेशन में यह कहा गया है कि जितने भी हमारी प्राचीन परंपराएँ हैं, जैसे मूर्ति बनाने की कला हो, कपड़े बुनने की कला हो, हाथ का कोई भी काम हो, किसी भी प्रकार का हुनर हो, सभी प्रकार के हुनरों को सुरक्षित रखना, बच्चों को उन हुनरों की जानकारी देना, इसी के तहत नो बैग डे की एक्टिविटी भी स्कूलों में चलाई जा रही है। और इस प्रकार की गतिविधियों पर पूरा फोकस करें और करके सीखे, एक्सपीरियंशियल लर्निंग ले, यहाँ होगा एक्सपीरियंशियल लर्निंग करें। तो एनईपी जो क्या करती है वो यही करती है। महात्मा गांधी ने कहा था कि शिक्षा का उद्देश्य क्या है, पूर्णता को प्राप्त करना, व्यक्ति के अंतर्निहित जितनी भी शक्तियाँ सभी का समग्र विकास करना, और व्यक्ति के समग्र विकास करने में एनईपी जो है वो अपना पूरा योगदान, जो मैंने बताया जिस जिस तरीके से ये सारी की सारी चीजें हमें कर रही है। एनईपी में और भी दो चार चीजें हैं, और बच्चों को संवेदनशील बना रहे हैं हम सी लर्निंग के द्वारा, बच्चों को समझदार हम बना रहे हैं, क्रिटिकल थिंकिंग के माध्यम से हम बच्चों को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, बहुभाषा में हम दे रहे हैं, मल्टी लैंग्वेज, कई प्रकार की भाषाएँ बच्चे सीखे, मातृभाषा में पहली से पांचवी मातृभाषा में एजुकेशन प्राप्त करे, जिसको मातृभाषा को भी गौरव का अनुभव हो सके उसको, और जल्दी सीखे। बच्चा सबसे जल्दी किसमें सीखता है? मातृभाषा में सीखता है। हमारे यहाँ बड़े दुख की बात है कि घरों में हिंदी बोली जाती है, लगभग हर बड़े से बड़े घर में भी हिंदी बोली जाती है घर में, और बच्चे को भेजा इंग्लिश मीडियम स्कूल में जाता है, वो बच्चा इतना ज़्यादा कुछ सीख भी नहीं पाता, इतनी जल्दी नहीं सीख पाता, बहुत दिक्कत आती है। हमारे यहाँ भाषाओं को लेकर के बड़ा दिक्कत है। हमारे यहाँ अंग्रेजी को बड़ी महान भाषा मानते हैं और दूसरी भाषाओं को उतना सम्मान नहीं देते। हालाँकि जो मैंने अभी बताया था इंटरनेट वाला कि अब जो है वो रीजनल लैंग्वेजों को भी बढ़ावा मिल रहा है और एनईपी भी यही काम कर रही है। अब हम कॉम्पिटेंसी के आधार पर मूल्यांकन करेंगे, नंबरों के आधार पर नहीं, कॉम्पिटेंसी के आधार पर। क्या लिखा है उसके आधार पर नहीं, उसमें कितनी दक्षता है उसने हासिल कर ली उसके आधार पर। तो ये एनईपी है। और पहले हम केवल क्या करते थे, एक डिग्री बना देते थे, अब डिग्री नहीं, अब हम उसको बहुत ज़्यादा योग्य, समग्र विकास, ओवरऑल डेवलपमेंट उसका करना चाहते हैं। आपने देखा होगा भारत से कितने सारे बीटेक निकलते हैं, कितने सारे इंजीनियर निकलते हैं, लेकिन उतने ज़्यादा वो तकनीकी रूप से सक्षम नहीं होते, कौशल उसमें उतना नहीं, उनमें उतना नहीं होता। हमारे यहाँ बीएड किए हुए शिक्षक खूब सारे घूमते हैं, लेकिन उनमें शिक्षकों वाली क्वालिटी, शिक्षक वाले कौशल उनमें उतने नहीं होते। आज भी हमारे यहाँ क्या है, टीचर बनने के लिए एक परीक्षा ली जाती है जिसको तोते की तरह रट करके टीचर बना देते हैं और बस, तो उसमें टीचर वाले गुण ही नहीं आ पाते। कई बार ऐसा होता है। इसी प्रकार से, इसी वजह से हमारी शिक्षा प्रणाली इतनी बेहतर नहीं हो पाती, इसी वजह से इन सारी चीज़ों में बदलाव किया जा रहा है और हमारे शिक्षकों को बहुत ज़्यादा प्रशिक्षित किया जा रहा है।
ठीक है, और <clears throat> इसी के तहत प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी डेवलपमेंट टीचर्स का किया जा रहा है NEP के तहत, और एक साल में लगभग उनका शायद 70 घंटे की ट्रेनिंग लेना अनिवार्य कंपलसरी किया गया है हर एक टीचर को, चाहे वो किसी भी लेवल पे हो। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं NEP के माध्यम से की जा रही हैं। बच्चों को मानसिक रूप से, सामाजिक रूप से शैक्षिक विकास किया जा रहा है, सामाजिक विकास किया जा रही है, और उम्मीद है इसकी वजह से एक बड़ा सामाजिक परिवर्तन आएगा। तो ये उत्तर लिख दोगे आप, तो मेरी तरफ से तो ये कंप्लीट है। और अब प्रश्न आता है आपका 2019 का, तो 2019, 18, 17, 16, 15, 14, 13, अभी से 7 साल और बच रही हैं, तो उन पर और हम चर्चा कर लेंगे। तो 2019 में दो प्रश्न आए हैं, उन पर चर्चा करनी है। फिर 18 में एक भी नहीं आया, 17 में एक आया है, 16 में, 15 में, 14 में, 14 में दो आए हैं, 13 में भी दो आए हैं। तो इन सब पे चर्चा करनी है, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। अब ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया, मेरे ख्याल से शायद ये 80-90 मिनट का हो गया होगा, है ना। हाँ, पिचासी नब्बे मिनट का तो हो ही गया होगा, हाँ ठीक है। तो इतने बड़ा प्रश्न है, 90 मिनट का वीडियो बन गया तो काफ़ी है मेरे हिसाब से तो, है ना, 80-90 मिनट का। तो नेक्स्ट वीडियो फिर हम मिलते हैं, और जो 2019 से जो प्रश्न जो हैं बचे हुए हैं हमारे, उन पे हम चर्चा जारी रखेंगे। उम्मीद है आपको पसंद आ रहा होगा और अच्छा लग रहा होगा। अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सवाल ज़रूर पूछे यार। सवाल नहीं पूछोगे तो मैं अपने आप को भी बेहतर नहीं बना पाऊंगा ना, मुझे भी नहीं पता चलेगा ना आपको क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। सवाल पूछोगे तो मुझे भी समझ में आएगा कि अच्छा बच्चों को ये चाहिए, ये क्वेश्चन है, इस तरीके से उनको आंसर राइटिंग चाहिए, इस टॉपिक पे वो उनको और गहरी डिटेल चाहिए। नहीं तो मैं अपना ये कुछ भी ये करता रहूँगा और ठीक है। पर यदि आप देख रहे हैं तो रिक्वेस्ट है आपसे, सवाल ज़रूर पूछें। यदि आपको कोई सलाह देनी हो तो सलाह भी दें, सवाल वैसे पूछें तो ज़्यादा अच्छा है, सवाल पूछना बहुत मज़ेदार काम होता है। तो चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार। और सवाल ज़रूर पूछें भाई, पढ़ें, सवाल ज़रूर पूछें, ठीक है। चलिए धन्यवाद, नमस्कार।